नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Ravi Agrahari आप सबका TARGET with Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में हार्दिक स्वागत करता हूँ। इस TARGET with Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में मैं आप सबके साथ पूरी विज्ञान की श्रृंखला लेकर आया हूँ। विज्ञान को किस हिसाब से करना है, किस तरह के प्रश्न आपके प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा में रहे हैं, उन सारे प्रश्नों के जो भी उत्तर हैं, किस तरीके से इस विषय को लेकर चलना है, ये सारी समीक्षा, सारे डिस्कशन मैं यहाँ आपके साथ करने वाला हूँ। और उम्मीद करूँगा ये पूरी जो श्रृंखला है वो आपके लिए अधिक से अधिक फायदेमंद होगी और आप में से अधिकतर विद्यार्थी जो हैं इस सिविल सेवा परीक्षा को उत्तीर्ण कर सकेंगे। सो आइए प्रारंभ करते हैं। और आज जिस टॉपिक्स को लेकर मैं आप सबके साथ यहाँ पर डिस्कशन करने वाला हूँ, ये एक मिसलेनियस टॉपिक है। और ये ऐसा टॉपिक है कि आपको बताऊँ कि सिविल सेवा परीक्षा तक में भी इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आप पूछेंगे मैं सिविल सेवा परीक्षा तक की बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप क्लर्क लेवल के एग्जाम से देखें और IAS लेवल तक के एग्जाम में सारी स्टेट पीसीएस, बैंकिंग, एसएससी, हर जगह पर यह प्रश्न आता ही आता है। और ये प्रश्न जो है वो एक बहुत ही मस्ती का है, बहुत ही फनी है और आपको बोलूं तो ये सब हम सबके घर के अंदर से है, जहां पे जो न्यूमेरिकल है जिसके बारे में हम आपसे बात करने वाले हैं, रुधिर वर्ग से जुड़ा हुआ। अमूमन हम सब घरों में इस चीज़ के बारे में चर्चा करते हैं कि हमारे मम्मा पापा का रुधिर ये है तो हमारा रुधिर वर्ग क्या होगा, हम अपने रुधिर वर्ग में अपने मम्मा पापा से मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, मेरा भाई या मेरी बहन मेरे रुधिर वर्ग की होती है या नहीं होती है। तो आज इस श्रृंखला में हम यहीं से शुरुआत करने वाले हैं। और इस श्रृंखला उम्मीद करता हूं कि पहला वीडियो जो मैं आज अभी आपके साथ बना रहा हूं, ये न्यूमेरिकल आप सब इसे अच्छे से तैयार करेंगे, मेरे साथ प्रैक्टिस करेंगे और इसके बाद आपका कभी भी कोई भी प्रश्न इन न्यूमेरिकल से जुड़कर अगर आता है तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, इसके मैं आपको, इसके लिए मैं आपको प्रॉमिस कर सकता हूं। ओके, और धीरे-धीरे आपको ये रिजल्ट दिख भी जाएगा जब मैं इस टॉपिक के एंड में पहुंचूंगा। आप सबके चेहरे पे एक स्माइल होगी, एक कॉन्फिडेंस होगा, जिसे कहते हैं आत्मविश्वास होगा। और किसी भी परीक्षा को क्लियर करने के लिए सबसे बड़ी जरूरी चीज होती है, वो होता है आत्मविश्वास। तो चलिए दोस्त आगे बढ़ते हैं। और धीरे-धीरे एक चीज और मैं आपको बता दूं कि इस श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आपको जैसे जैसे नॉलेज होगा, ज्ञान होगा, आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। तो आप सब मेरे साथ आइए, हम सब मिलकर इस नॉलेज को और एनरिच करते हैं, इसको और बढ़ाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि नॉलेज से ही आपका कॉन्फिडेंस आना है। आपके कॉन्फिडेंस यानी आपके आत्मविश्वास से ही आपके परीक्षा में आपको सक्सेस मिलने वाला है। तो आज जिस न्यूमेरिकल को लेकर हम बात करेंगे वो है रुधिर वर्ग से जुड़ा हुआ, रुधिर वर्ग से जुड़ा हुआ न्यूमेरिकल। तो हम स्टार्ट करते हैं न्यूमेरिकल्स के बारे में, और यहां पर इस न्यूमेरिकल में हम आज चर्चा करेंगे रुधिर वर्ग। ओके, रुधिर वर्ग। किंतु एक चीज और है जो मैं आपको पहले बता दूं, रुधिर वर्ग पर जाने के पहले, यानी ब्लड ग्रुप पे बेस्ड न्यूमेरिकल्स पे जाने के पहले आपको कुछ बेसिक टर्म समझने होंगे। इन शब्दावलियों की मदद से ही आप इस रुधिर वर्ग के न्यूमेरिकल्स को आसानी से लगा सकेंगे। कौन से ऐसे बेसिक टर्म्स हैं सुनिएगा। जैसे एक टर्म आता है जिसे हम कहते हैं जीनोटाइप।
एक शब्द आता है जिसे हम कहते हैं जीनोटाइप और दूसरा शब्द आता है जिसे हम कहते हैं फिनोटाइप। सो पहला शब्द जिसे हम कहते हैं जीनोटाइप और दूसरा शब्द जिसे हम कहते हैं फिनोटाइप। आंग्ल भाषा में भी आप इसे जीनोटाइप और फिनोटाइप ही करेंगे। ओके, इंग्लिश हो या हिंदी हो, आप नाम यही लिखेंगे, जीनोटाइप और फिनोटाइप। अब बात ये होती है जीनोटाइप और फिनोटाइप होता क्या है, समझने की कोशिश कीजिएगा। जीनोटाइप क्या होता है? एक्चुअल में जीनोटाइप होता है जीन का अध्ययन। जीनोटाइप हम कहते हैं जीन के अध्ययन को और फिनोटाइप हम कहते हैं जीन के एक्सप्रेशंस को। यानी अगर हम बोलें कि मैं, मेरा एक्सप्रेशन क्या है, तो डेफिनेटली जो आप मुझे देख रहे हैं, जो मेरा लुक और अपीयरेंस है, ये मेरा एक फिनोटाइप है। तो फिनोटाइप क्या होता है? फिनोटाइप होता है जिस तरीके से आप मुझे देख रहे हैं, मेरा जो एक्सप्रेशन है वो फिनोटाइप है। तो चलिए कुछ मैं आपसे चर्चा करता हूं कि आप मुझे बताइए मेरा फिनोटाइप क्या है। तो आप बोलोगे सर आपकी हाइट ज्यादा है, सर आपकी जो आंख है वो काली है, सर आपकी जो स्किन का कलर है वो गेहुआ है, सर आपकी जो नाक है वो थोड़ी गोल है, सर आपकी जो आंख है वो मतलब आपका हेयर जो है वो थोड़ा कर्ली या स्ट्रेट है। तो ये जो आप अपीयरेंस जो बोल रहे हैं ना, ये सारा का सारा दोस्त आप मुझे बोल रहे हो मेरा फिनोटाइप। किंतु अगर मैं पूछूं ये बताओ कि मेरा फिनोटाइप जो आप मुझे देख रहे हो वो ऐसा क्यों है, तो डेफिनेटली इसके पीछे जीन रिस्पॉन्सिबल है। और आप लोगों ने बचपन से सुना होगा जीन अनुवांशिकता के वाहक होते हैं। जब भी स्कूल टाइम में आप लोगों ने जीन की चर्चा की होगी तो जीन को इस रूप से आपने परिभाषित किया होगा या पढ़ा होगा, जीन अनुवांशिकता के वाहक होते हैं। यहां पर जीन अनुवांशिकता के वाहक होते हैं, तो अनुवांशिकता किसे कहते हैं? अनुवांशिकता पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाले गुणों के लिए बोला जाता है, यानी वो गुण जो हम अपने माँ बाप से लेकर आते हैं। हम, हमारा भाई बहन, जितने भी लोग होते हैं, हम सब अपने माँ बाप की तरह दिखते हैं। कितना क्यूट सा होता है ना जब हम सब अपने मम्मा पापा के बीच में बैठते हैं और हम सब अपने मामा पापा से अपने गुणों को मिलाना शुरू करते हैं। पापा नाक आपकी है, मम्मा स्किन आप कलर आपका है, मम्मा आंख आपकी आई है, पापा हेयर आपका आया है। तो ये जो मीठा सा जो एक है ना, एक जो डिस्कशन होता है घर के अंदर, बड़ा स्वीट सा डिस्कशन होता है। हम सब बच्चे अपने मामा पापा से अपने गुणों को मिलाते हैं। क्यों? क्योंकि हम सब अपने माँ बाप के जीन्स को लेकर आते हैं। जीन वही होता है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है। आगे के विषय में मैं आपको और क्लियर करूंगा एक्चुअल में जीन कहाँ होता है। आपके पेपर में अक्सर देखिए तो कहीं ना कहीं प्रश्न जीन सीक्वेंसिंग से पूछा ही पूछा जाता है। फिलहाल उसके लिए हम आगे बढ़ेंगे, अभी हम यहां पर सिर्फ न्यूमेरिकल्स की बात कर रहे हैं। सो न्यूमेरिकल्स में पहले आपको जीनोटाइप फिनोटाइप समझना है। फिनोटाइप जो एक्सप्रेशन कैरेक्टर होता है उसको कहते हैं। जीनोटाइप जिस जीन की वजह से वो एक्सप्रेशन कैरेक्टर होता है वो जीनोटाइप कहलाता है। ठीक है, तो एक्सप्रेशन कैरेक्टर हो गया फिनोटाइप और जीन जिसके पीछे कारण होता है वो हो गया जीनोटाइप। एक चीज और, अगर मैं आपको बोलूं कि एक्स वाई एक गुणसूत्र होता है, इसी गुणसूत्र के अंदर वो जीन होते हैं जो पिता को बनाता है या मेल को बनाता है। सिमिलरली एक्स एक्स ये भी गुणसूत्र होता है जिसके अंदर वो जीन होते हैं जो किसी फीमेल को बनाने के लिए जिम्मेदार होते हैं। यानी नर जो होता है वो एक्स वाई की वजह से होता है और मादा जो होती है ह्यूमन में, मनुष्यों के अंदर, वो एक्स एक्स की वजह से होता है। आपको पता है एक्स वाई का एक्सप्रेशन यानी इसका फिनोटाइप होता है पिता, एक्स एक्स का एक्सप्रेशन, इसका एक्सप्रेशन होती है माता। तो यानी पिता और माता ये एक्सप्रेशन कैरेक्टर हो गए। अब अच्छा की बात मैं पूछ रहा हूं, ये बताओ मैं मेल हूं या फीमेल हूं? तो डेफिनेटली आप मेरी लुक और अपीयरेंस से बता सकते हैं कि sir you are a male guy, आप एक मेल हैं, आप एक नर हैं। ठीक है, क्यों बता रहे हैं? क्योंकि मेरा अपीयरेंस, ये मेरा फिनोटाइप है, जो आप जानते हैं कि मेल का ऐसा ही लुक होता है। मैं फिर ये पूछूंगा, ये बताओ मेरे पीछे ऐसा जीन कौन सा है जो जिसके कारण मैं मेल हूं, तो उसके पीछे जिम्मेदार है एक्स वाई। यानी एक्स वाई गुणसूत्र या जीन ऐसा है जिसकी वजह से मैं मेल हूं, ये ध्यान रखिएगा। ओके, एक्स वाई की वजह से मैं मेल हूं। सिमिलरली जितनी भी लड़कियां मुझे सुन रही हैं, महिलाएं मुझे सुन रही हैं, आप हैं तो फीमेल एक्सप्रेशन वाइज, लेकिन क्यों ऐसा है? क्योंकि आपके पीछे जो अंदर गुणसूत्र है, जिसके अंदर जीन है, जिसकी वजह से आप फीमेल होती हैं, वो एक्स एक्स है। यानी कहने का तात्पर्य है कि हर गुण के पीछे, हर एक्सप्रेशन के पीछे कुछ ना कुछ गुणसूत्र या उसके अंदर मौजूद जीन होते हैं। सो, यहां मैं आपको समझा सकता हूं कि एक्स वाई और एक्स एक्स एक जीनोटाइप है और पिता और माता उसका एक्सप्रेशन यानी एक फिनोटाइप है। ठीक है, अब आते हैं। देखिए ऐसा होता है कि जब हम अगर बात करें, मान लीजिए कोई लेडी है, ठीक है, कोई मां है, वो प्रेग्नेंट है, तो अगर किसी गर्भवती महिला की बात करें और मैं आपसे पूछूं, ये बताओ कि लड़का होगा या लड़की, इसकी संभावना कितनी है? सीधा क्वेश्चन है, अगर कोई महिला गर्भवती है, उस, उसे लड़का होगा या लड़की, इसकी संभावना कितनी है? आइए इस पर मैं आपको एक चीज बताता हूं। पिता पिता इसलिए होता है क्योंकि पिता के अंदर एक्स वाई होता है, समझिएगा। पिता पिता इसलिए होता है क्योंकि पिता के अंदर जो जीन या गुणसूत्र होते हैं वो एक्स वाई होते हैं। और वही माता माता इसलिए होती है क्योंकि इसके अंदर जो गुणसूत्र होता है वो होता है एक्स एक्स, वो होता है एक्स एक्स। एक्चुअल में होता क्या है, जब रिप्रोडक्शन होता है, यानी जब जनन की प्रक्रिया होती है, प्रजनन की प्रक्रिया होती है, उस समय क्या होता है, पिता की तरफ से या तो एक्स शुक्राणु या स्पर्म के अंदर आता है या तो वाई शुक्राणु या स्पर्म के अंदर आता है। वही मां की तरफ रिप्रोडक्शन की रिप्रोडक्शन में या तो एक्स उस अंडाणु के अंदर आता है या तो ये एक्स उस एक या अंडाणु के अंदर आता है। और यही स्पर्म अनेक फ्यूज करके क्या बनाते हैं, युग्मनज का निर्माण करते हैं, जिसे आप अंग्रेजी भाषा में जाइगोट बोलते हैं। सुनिए होता क्या है, जब रिप्रोडक्शन का केस होता है तो पिता का आपको गुणसूत्र समझ में आ गया एक्स वाई, मां का गुणसूत्र आपको समझ में आ गया एक्स एक्स। कॉम्बिनेशन पे डिपेंड करता है कि आप लड़का होंगे या लड़की। कैसे होता है, इधर देखेगा। पिता की तरफ से जब स्पर्म आता है तो ये एक्स गुणसूत्र आता है या ये वाई गुणसूत्र आता है। मां की तरफ से जब एक आता है तो या तो ये एक्स गुणसूत्र आता है या तो ये एक्स गुणसूत्र आता है। अगर पिता की तरफ से ये एक्स गुणसूत्र मां के इस एक्स गुणसूत्र से मिल जाता है तो एक्स एक्स होकर क्या बन जाता है, पुत्री बन जाती है। ये ध्यान दीजिएगा, पुत्री बन जाती है। वहीं एक कॉम्बिनेशन और होता है कि हो सकता है पिता का ये एक्स गुणसूत्र मां के दूसरे एक्स गुणसूत्र से फ्यूज कर जाए और ये फिर एक पुत्री बन जाए। ये क्या बन जाए, एक पुत्री बन जाए। तो यहां आपको क्या मिल रहा है, यहां आपको मिल रहा है अगर पिता का एक्स और मां का एक्स या एक्स में से कोई भी कॉम्बिनेशन आ गया तो पुत्री हो जाती है। दूसरी तरफ अगर पिता का मान लो स्पर्म के अंदर वाई आता है और मां के एक के अंदर एक्स आता है, ठीक है, एक्स आता है, ठीक है, तो यहां बन जाता है एक्स वाई। पिता की तरफ से अगर ये वाई आता है और मां का अगर ये एक्स के साथ कॉम्बिनेशन बनता है तो ये होता है एक्स वाई। इसको कहते हैं पुत्र, इसको कहते हैं पुत्र। यानी कहने का सीधा तात्पर्य है कि अगर कोई मां प्रेग्नेंट है तो उसे लड़का होगा या लड़की, यानी पुत्र होगा या पुत्री, उसकी संभावना कितनी है? चार में से देखिए दो पुत्री और दो पुत्र है, यानी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। यानी लड़का होगा या लड़की, इसकी संभावना कितनी है? Fifty fifty percent. अब मेरे ख्याल से आप समझ चुके हैं कि हम सब जब बनते हैं तो इन्हीं गुण के कारण बनते हैं। अगर पुत्र है तो पिता का वाई रिस्पॉन्सिबल है, पुत्री है तो पिता का एक्स रिस्पॉन्सिबल है। यानी पूरी तरह से मैं बोलूं कि पुत्र होगा या पुत्री, इसके लिए जिम्मेदार कौन है, तो ध्यान रखिएगा पूरी तरह से पिता जिम्मेदार है, क्योंकि मां की तरफ तो सारे के सारे गुणसूत्र एक्स और एक्स ही होते हैं। अब बात यह होती है कि अगर पिता के स्पर्म में एक्स आया तो वो पुत्री हो गई, पिता के स्पर्म में वाई आया तो वो पुत्र हो गया। तो आगे से ध्यान रखेंगे कि मेलनेस होगा या फीमेलनेस होगा, यानी नर होगा या मादा होगा, ये डिसाइड कौन करेगा? सिर्फ और सिर्फ पिता डिसाइड करेगा। अक्सर सुनने में आता है कि बहुओं को जला दिया जाता है, माताओं को परेशान किया जाता है लड़कियों की वजह से। याद रखेगा आगे से किसे जलाना चाहिए? पिता लोगों को, पुत्र लोगों को, क्योंकि ये पिता ही होते हैं जो जिम्मेदार होते हैं कि पुत्री हो रही है या पुत्र हो रहा है। रीजन आपके सामने है, रीजन आपके सामने। अगर ये एक्स आया, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं क्योंकि ये चीज कई स्टेट में बड़ा कॉमन है। ओके, अक्सर महिलाओं को इसके पीछे दोषी ठहराया जाता है। आज से आप जा रहे हैं, रीजन क्या है? लैक ऑफ नॉलेज। क्योंकि हम जिस समाज में रहते हैं वो पुरुष प्रधान समाज है, और पुरुष प्रधान समाज में पुरुष अपनी महत्ता को हमेशा रखता है, भले वो गलतियां करे फिर भी वो गलतियां फीमेल पर मर देता है। फिलहाल मैं किसी भी पुरुष और महिला के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर रहा हूं, मैं भी एक पुरुष हूं, लेकिन रिस्पेक्ट तो है, गॉट इट, और वो होनी चाहिए हर सबके घर में, क्योंकि हम सबके घर में माँ है, हम सबके घर में बहन है, ठीक है, तो वो एक रिस्पेक्ट है और वो रिस्पेक्ट के पात्र हैं, ठीक है। तो ये एक छोटा सा एक एग्जाम्पल है जो मैंने आपको बोला कि पुत्र है या पुत्री, इसमें रिजल्ट क्या होगा 50-50, और ये भी आपको समझ में आएगा कि पिता ही जिम्मेदार है पुत्र के लिए या पुत्री के लिए, ठीक है। अब आइए एक्चुअल में हम बात कर रहे हैं रुधिर वर्ग के बारे में।
और रुधिर वर्ग में जाने के पहले मैं आपको कुछ बैकग्राउंड दे रहा था। क्या बैकग्राउंड दे रहा था? मैंने आपको जीनोटाइप और फिनोटाइप को समझाने की कोशिश की। जीनोटाइप क्या होता है और फिनोटाइप क्या होता है, और उसके बाद आपको यह समझाने की कोशिश की कि जो बच्चा आता है, जो रिजल्ट आता है, वो कॉम्बिनेशन पे डिपेंड करता है। अगर कॉम्बिनेशन देख लीजिए एक्स एक्स और एक्स वाई का होता है तो उसी हिसाब से पुत्री और पुत्र का निर्माण होता है। ओके, पुत्री और पुत्र का निर्माण होता है। अब आगे बढ़िए, अब हम आते हैं रुधिर वर्ग पे, है ना। और रुधिर वर्ग में हम जाकर और चीजों के बारे में यहाँ पे हम लोग बात करते हैं। ठीक है, क्या बात करनी इधर देखिएगा। ठीक है, मैं आपको इधर बताता हूँ। सो इधर देखिएगा होता क्या है। चले इधर से भी मैं हटाता हूँ इसको, एक हेडिंग डालता हूँ। आप सब मेरे साथ जो मैं बोर्ड पे कर रहा हूँ इसे आप कॉपी पे उतारेंगे। ठीक है, आप सब उतारेंगे। देखिए एक तरफ मैंने कहा, ठीक है, रुधिर वर्ग, मैंने लिखा रुधिर वर्ग, रुधिर वर्ग यानी ब्लड ग्रुप, और ब्लड ग्रुप मतलब मैंने लिखा उसका फीनोटाइप मैं बता रहा हूं, फीनोटाइप। और दूसरी तरफ मैंने लिखा उस रुधिर वर्ग का जीनोटाइप क्या है, यानी जीन क्या है। उस रुधिर वर्ग का जीनोटाइप क्या है, यानी जीन क्या है। गुस्सा मत होइएगा, देवनागरी में भी हिंदी में भी जीनोटाइप ही लिखा जाएगा, तो ये भी जीनोटाइप ही लिखा जाएगा। मैं आपको बार बार कहता आता हूं कि विज्ञान में 70% इंग्लिश को ही हिंदी में देवनागरी में लिखा जाता है। जैसे ये देखिए आपके सामने, सो मैंने आपको कहा ये देखो एक रुधिर वर्ग लिख दिया, दूसरी तरफ मैंने जीनोटाइप लिख दिया। रुधिर वर्ग कितनी तरह के होते हैं? मेरे ख्याल से हर विद्यार्थी हाथ उठाएगा और हर विद्यार्थी बोलेगा कि सर चार तरह के होते हैं, बचपन से पढ़ते आते हैं। और घरों में भी ये परिचर्चा या चर्चा हमेशा घरों में होती रहती है। तो जैसे रुधिर वर्ग चार तरह के होते हैं, एक होता है ए, एक होता है बी, एक होता है ए बी और एक होता है ओ। सो रुधिर वर्ग चार तरह के होते हैं, ए बी, ए बी और ओ। ध्यान रखेंगे, मैं फिर आपसे कह रहा हूं, ये क्वेश्चन जो मैं आपको करा रहा हूं ये क्लर्क लेवल से लेकर IAS तक के उस top most civil service exam तक ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और ये मैं फिर आपको प्रॉमिस कह रहा हूं कि ये क्वेश्चन आज के बाद आपका कभी भी गलत होने वाला नहीं है। एक बार लॉजिक समझ जाइएगा, ठीक है, जो मैं आपको समझा रहा हूं। तो रुधिर वर्ग कितनी तरह के हो गए? चार तरह के। कुछ विद्यार्थी मुझसे कह सकते हैं सर रुधिर वर्ग में प्लस और माइनस भी होता है। ध्यान रखिए, प्लस और माइनस की चर्चा हम यहाँ नहीं करेंगे। प्लस और माइनस की चर्चा जब मैं आपको परिवहन तंत्र या ब्लड पढ़ाऊंगा, परिसंचरण तंत्र, वहां पर आपको समझाऊंगा रुधिर के बारे में। अभी आप रुधिर के सिर्फ न्यूमेरिकल की तरफ ध्यान दीजिए, ठीक है। होता क्या है देखो, तो एक्चुअल में आप क्या है, इन्हीं में से किसी रुधिर वर्ग के, आप में से जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, ठीक है, अगर आप ए रुधिर वर्ग के हैं तो आपके अंदर जीन कौन सा है, ध्यान रखिएगा, या तो आपके अंदर आई ए आई ए है या तो आई ए आई ओ है। ये डिस्कवर करके बताया गया है, वैज्ञानिकों ने शोध करके इसके बारे में बताया होगा कि जीन या तो आई ए आई ए है या तो आई ए आई ओ है। तो आप में से जितने भी विद्यार्थी मुझे सुन रहे हैं और ए रुधिर वर्ग वाले हैं, आज से ध्यान रखिएगा, आपके अंदर जीन या तो ये है या ये है, इसी में से कोई एक है।
ओके, आप इसी में से किसी एक जीन वाले हैं, या तो ये या ये, तो इसीलिए आपका रुधिर वर्ग जो है वो ए वाला है। उसी तरह अगर हम बी रुधिर वर्ग की बात करते हैं तो जितने भी व्यक्ति, जितने भी विद्यार्थी मुझे बी रुधिर वाले सुन रहे हैं, आपका रुधिर वर्ग का जीनोटाइप या तो आई बी आई बी होगा और या तो आई बी आई ओ होगा, और या तो आई बी आई होगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा। तो या तो आई ए आई ए है, आई आई ओ है ए के केस में, बी के केस में आई बी आई बी है या आई बी आई ओ है। ये एक्सपेरिमेंट हो चुका है, ये रिसर्च हो चुका है, हम उसको लेकर आपके सामने बता रहे हैं। हम जाके रुधिर नहीं खोजेंगे, वो वैज्ञानिकों का काम है। हम उनके नॉलेज को लेकर अपने एग्जाम्स के अनुरूप लेकर जाएंगे और अपने एग्जाम्स के, अपने परीक्षा के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो बी, बी रुधिर वर्ग वाले व्यक्ति ध्यान रखेंगे आई बी आई बी या आई बी आई, ये आपको याद रखना है। ओके, आप ऐसे जितने विद्यार्थी ए बी वाले मुझे सुन रहे हैं, आपका रुधिर वर्ग क्या है देखिएगा, आपका रुधिर वर्ग है मित्र आई ए आई बी, आपका रुधिर वर्ग है आई आई बी। यहां पर सिर्फ एक ही प्रकार का रुधिर वर्ग होता है, यहां पर एक से ज्यादा ऑप्शन नहीं होता है, जैसा कि आपने ए और बी रुधिर वर्ग में देखा है। ओ रुधिर वर्ग में कौन सा जीनोटाइप होता है? ओ रुधिर वर्ग में जो जीनोटाइप होता है वो होता है आई ओ आई ओ। सो ओ रुधिर वर्ग में कौन सा जीनोटाइप होता है? ओ रुधिर वर्ग में होता है आई ओ आई ओ। तो ये आपके सामने रुधिर वर्ग के जीनोटाइप्स हैं, ध्यान रखिएगा। ओके, ये आपके रुधिर वर्ग के जीनोटाइप्स हैं, याद रखिएगा। फिर से देख लीजिए, जहन में बैठा लीजिए, याद कर लीजिए, ठीक है, एक बार याद कर लीजिए, उसके बाद जितने भी क्वेश्चन आते हैं, अनंत क्वेश्चन जो भी बना सकते हैं, है ना, आप सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सो जीनोटाइप आप स्क्रीन पर देख लीजिए, अच्छी तरह से देख लीजिए, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। ओके, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ठीक है। अब हम लोग आते हैं इनके न्यूमेरिकल्स की तरफ, ठीक है, न्यूमेरिकल्स की तरफ, न्यूमेरिकल्स की तरफ आते हैं। इधर देखो, ठीक है, थोड़ा सा मैं इसे छोटा करता हूं, मुझे चाहिए थोड़ी जगह। ओके, मैंने इसे थोड़ा सा छोटा कर लिया, ठीक है। आपको सारे जीनोटाइप्स हैं, आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, इधर आइए। अब हम चलते हैं प्रश्न की तरफ। ओके, अब हम चलते हैं प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न, एक तरफ मैंने कहा पिता, एक तरफ मैंने कहा माता, एक तरफ फादर ले लिया और एक तरफ मैंने मदर ले लिया, ठीक है। तो एक तरफ पिता हो गया और दूसरी तरफ माता हो गया, ठीक है। उसके बाद मैंने यहां रिजल्ट की बात कर रहा हूं, यानी परिणाम क्या होने वाले हैं, रिजल्ट क्या होने वाला है, ठीक है। ऐसा एक कॉम्बिनेशन बनाइए और इसके बेसिस पे हम लोग न्यूमेरिकल करना शुरू करते हैं। तो एक हो गया पिता, एक तरफ हो गया माता और एक हो गया परिणाम। आप सब विद्यार्थी मुझे साथ साथ उत्तर देंगे, ओके। और नीचे कमेंट बॉक्स में जितने भी कॉम्बिनेशंस हैं, अगर किसी कॉम्बिनेशन में दिक्कत होता है तो वहां जरूर लिखेंगे, ठीक है, लेकिन दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आप मेरे साथ धीरे धीरे चलते रहिए। अब देखिए, पहला क्वेश्चन करते हैं। एक तरफ पिता है, एक तरफ माँ है। अगर हम पिता और माँ के कॉम्बिनेशन को देखें, जैसे मान लीजिए पिता जो है वो ए बी है, ध्यान दीजिए, पिता का मैंने माना रुधिर वर्ग ए बी है, माँ है उसका रुधिर वर्ग ओ है, तो मैंने कहा बताओ बच्चे कैसे होंगे।
Question should be very clear, है ना। मैंने कहा पिता ए बी है और माँ ओ है तो बच्चे कैसे होंगे, समझिएगा। पिता ए बी है उसका मतलब जीनोटाइप क्या है, ध्यान दीजिए इधर, पिता ए बी है जीनोटाइप क्या है आई ए बी, माँ ओ है जीनोटाइप क्या होगा, ये देखिए आई ओ आई ओ। पहले तो आपको खट से जाना है कि जीनोटाइप क्या होता है, और पहले उस जीनोटाइप को उतार लीजिए। उतार लीजिए मतलब पिता ए बी है तो जीनोटाइप मैंने ले लिया आई ए बी, ठीक है। इधर देखो पिता ए बी है तो मैंने जीनोटाइप क्या ले लिया, यहां से उठाया आई ए बी। मां अगर ओ है तो मैंने जीनोटाइप क्या लिया, ये देखो मां अगर ओ है तो मैंने जीनोटाइप ले लिया आई ओ आई ओ, मैंने जीनोटाइप ले लिया आई ओ आई ओ। अब जरा ध्यान दो, अब जरा ध्यान दो दोस्त, इधर देखो पिता ए बी है जीनोटाइप लिख दिया, मां ओ है जीनोटाइप लिख दिया। अब आप सब जानते हैं आंसर कैसे करेंगे, कॉम्बिनेशंस के आधार पे। कौन कौन से कॉम्बिनेशन बनेंगे, अभी आप लोगों ने एक्स वाई और एक्स एस के कॉम्बिनेशन बनाए थे, ठीक है, अभी बनाए थे। अब बताइए यहां पर क्या होगा, तो पिता की तरफ से ए आ सकता है, मां की तरफ से ओ आ सकता है, यानी बच्चे में कॉम्बिनेशन आई ए आई ओ का बन सकता है। वहीं दूसरी तरफ ये ए इस दूसरे ओ के साथ भी कॉम्बिनेशन बना के आई ए आई ओ बना सकता है, वहीं ये वाला बी इस वाले ओ के साथ कॉम्बिनेशन बना के आई बी आई ओ कर सकता है, और वहीं ये दूसरा वाला इस दूसरे से कॉम्बिनेशन करके आई बी आई ओ कर सकता है। अब आप मुझे बताइए अगर आई ए आई बी पिता है और आई ओ आई ओ माँ है तो कॉम्बिनेशन क्या आए हैं, I A I O, I A I O, I B I O, I B I O, कैसे आया आप सब जानते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है, ए बी इधर है, सी डी इधर है, A C A D B C B D, वही वाला कॉम्बिनेशन आपको करने हैं। ये तो मतलब बच्चों वाले कॉम्बिनेशन है, अगर इसमें अटकेंगे तो IAS तक के लेवल पे कैसे जाएंगे। ये तो छोटा मोटा मैथमेटिक्स है, कॉम्बिनेशन परम्यूटेशंस में आते हैं, ठीक है चीजें। अब जरा ध्यान दो, आई ए आई बी आई ओ के रिजल्ट्स ये चार आए हैं। हमें ये बताओ आई ए आई ओ से कैसा बच्चा होता है, इधर देखो स्क्रीन पे, आई आई ओ से बच्चा होता है ए, ये देखो ए, आई ओ आई ओ फिर आया, आई ओ आई ओ से क्या होता है, एक बार लिख दिया, ये भी ए ही है। आई बी आई ओ से क्या होता है, ये देखो आई बी आई ओ से बच्चा कैसा आया, बी, यहां पे रिजल्ट आया बी। आई बी आई ओ से रिजल्ट कैसा है, यहां पे भी है। यानी यहां पर अगर मैं आंसर पूछूं कि मां बाप अगर ए बी और ओ है तो बच्चा कैसा होगा, तो आंसर होगा या तो ए होगा या तो बी होगा। आगे से ध्यान रखिएगा, या तो ए होगा या तो फिर बी होगा। यह है मां बाप से बच्चों के रिजल्ट्स। स्क्रीन पे देख लो आप, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक से देखो, क्योंकि पहली ही चीज अगर आपने गलत कर दी तो आगे सारे की तरह पे पानी फिरने वाला है। ठीक है, फिर से देख लो, मैं फिर से रिपीट करता हूं, पिता ए बी है तो जीनोटाइप हमने लिखा आई आई बी, मां ओ है तो जीनोटाइप हमने लिखा I O I O, result I A I O I A I O, second I B I O I B I O, I A I O I A I O से हुआ ए और I B I O I B I O से हुआ क्या बी, तो रिजल्ट हुआ ए या बी। कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन बहुत इंटरेस्टिंग है। कंक्लूजन ये है कि ये ऐसा रुधिर वर्ग है, ऐसा रुधिर वर्ग है जहां पर बच्चे अपने मां बाप से कभी भी रुधिर वर्ग में मैच नहीं करेंगे। ये कंक्लूजन है।
इन्हीं को अगर मैं एक थियरी बना दूं, इन्हीं को एक मैं थियरी बना दूं कि ऐसे किस तरह के रुधिर वर्ग हैं जहां पर बच्चे अपने माँ बाप के रुधिर वर्ग से मैच नहीं करते हैं, तो आपको सीधा उत्तर दिख रहा है सर यही वाला है। क्यों ऐसे क्वेश्चन क्यों नहीं आ सकते? आपको मैंने ऐसा लिख दिया, इनमें से चार ऑप्शंस दिए जा रहे हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है जहां पर माँ बाप से बच्चों के रुधिर वर्ग का मिलान नहीं होगा, कभी नहीं होगा, वहां पे आपका आंसर ए बी और ओ होगा, क्योंकि इस केस में आपको ऐसा दिख रहा है, स्क्रीन पर देखिएगा, ठीक से देखिएगा, ठीक है। अब आइए दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मुझे लगता है आप में से किसी को इस जगह पे कोई दिक्कत होने वाली है, ठीक है। आगे आइए, मैं इसे हटा रहा हूं, आप कॉपी और पेन पकड़िएगा और ये अपने सामने कीजिएगा, ठीक है, रटने की कोशिश नहीं करेंगे। जब हम चीजों को समझ सकते हैं तो एग्जाम में कॉन्फिडेंस के साथ जाते हैं, रट के जाते हैं तो लगता है भूल तो नहीं गए, जब समझ के जाएंगे तो भूलने की गुंजाइश ही नहीं होती है, ठीक है। अब ध्यान दो, अब मैंने दूसरा केस दिया, दूसरा केस आपको दिया, पिताजी ए बी हैं और मां भी ए बी है, दोनों सेम ब्लड की ग्रुप के हों तो फिर ध्यान दीजिएगा, पिताजी ए बी हैं, मां भी जो है वो ए बी है। आप क्या करेंगे, आप जानते हैं, सबसे पहले आप जीनोटाइप उतारेंगे। ए बी का जीनोटाइप क्या है? ए बी का जीनोटाइप है आई ए आई बी। ये देखिए ए बी का जीनोटाइप क्या होता है, आई, हमने खट से आई आई बी उतार लिया। दूसरी तरफ मां भी ए बी है तो उसका भी जीनोटाइप क्या होगा, I I B, I I B. Combination क्या होगा, खट खट बताइए, आई ए आई ए, खट खट खट, जल्दी जल्दी फटाफट, अब तो बिल्कुल आप लोगों को स्पीड हो जानी चाहिए, है ना। आई ए आई बी, ठीक है, आई ए ने ए से किया, आई ए से आई बी किया, ये I B I A, I B I A में हमेशा ध्यान रखो ए पहले लिखने की, आई ए आई बी और ये हो गया आई बी आई बी। अब मुझे ये बताओ, ये जो रिजल्ट कॉम्बिनेशन में आया है, आई आई ए से कौन सा रिजल्ट मिलता है? आपको एक बार कॉपी पेन उठाना पड़ेगा, मैं साफ साफ बता रहा हूं, नहीं तो किए दरिया पे पानी फिर जाएगा, ठीक है। आई आई ए से कौन सा जीनोटाइप है, यहां देखो, आई ए आई ए से होता है ए, ठीक है, ए हो गया। I A I B I I B से कौन सा जीनोटाइप हो रहा है, ए बी। कौन सा जीनोटाइप हो रहा है, ए बी। और आई बी आई बी से कौन सा हो रहा है, आई बी आई बी से हो रहा है दोस्त, this is B, this is B. अब मुझे बताओ यहां पे रिजल्ट क्या आने वाला है, यहां पर रिजल्ट आने वाला है ए, यहां पे रिजल्ट आने वाला है बी, यहां पे रिजल्ट आने वाला है ए बी। अब अच्छी एक बात बताओ, एक बच्चा है जो ओ रुधिर वर्ग वाला है और वो बच्चा कह रहा है कि माँ बाप मेरे हैं, कौन से, ये वाले, तो क्या वो बच्चा सही बोल रहा है गलत बोल रहा है? कंसेप्ट्स को सोचो, कंसेप्ट को सोचो, आप खुद कहोगे सर गलत बोल रहा है, क्योंकि इस दंपत्ति के बच्चे ओ वाले नहीं होंगे और ऐसा इस कॉम्बिनेशन में दिख रहा है। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? देखो क्वेश्चन मैं आपको फैक्ट्स यहां पे दिख रहा है और कंसेप्ट मैं बना रहा हूं। जैसे कंसेप्ट यहां क्या बनाया, ऐसा कौन सा रुधिर वर्ग है जहां बच्चे अपने माँ बाप से मैच नहीं करें? ये क्या ओ रुधिर वर्ग वाला बच्चा अगर क्लेम करता है ये मेरे पेरेंट्स हैं तो सही बोल रहा है गलत बोल रहा है? तो रुधिर वर्ग के आधार पर हम बोलेंगे वो बच्चा गलत बोल रहा है, क्योंकि ए बी और ए बी के बच्चे कभी ओ हो ही नहीं सकते, या तो ए होगा बी हो ए बी होगा, और ये न्यूमेरिकल करके आपको दिख रहा है।
मैं हर जगह की थियरी में, हर जगह के क्वेश्चन में आपको फैक्ट्स तो दिखा ही रहा हूं, साथ साथ आपको कंसेप्ट भी समझाने की कोशिश कर रहा हूं, क्योंकि आजकल स्टेट पीसीएस वगैरह में भी इन्होंने क्वेश्चंस में कंसेप्ट्स बनाने शुरू कर दिए हैं। ओके, फैक्ट्स को कम कर, जैसे IAS के पेपर में गया वो तो पूरा कंसेप्ट ही बनाते हैं। एग्जैक्टली पीसीएस लेवल पे भी, चाहे आप यूपी दे रहे हो, कोई भी स्टेट दे रहे हैं ना, वहां पर आप देखिए पूरा इन्होंने क्या किया, आजकल कंसेप्ट्स की तरफ जा रहे हैं, IAS के पैटर्न पे जा रहे हैं, ठीक है। और इधर आइए, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन, मैं बहुत स्लो हूं, एक एक क्वेश्चन को आपके सामने कर करके दिखा रहा हूं, ठीक है, मुझे पकड़िएगा, ठीक है। तीसरा मैंने कहा पिता ओ है मां ओ है तो बच्चा कैसा होगा। मेरे ख्याल से सबने गेस कर लिया होगा। पिता ओ है तो कॉम्बिनेशन क्या है, पहले वही करेंगे, फिर फट से पहले जीनोटाइप देख के लिख लीजिए, आई ओ आई ओ। मां भी ओ है तो जीनोटाइप फिर वही रिपीट होगा, आई ओ। अब बताओ सारे कॉम्बिनेशन में क्या दिख रहा है, I O I O I O I O I O I O I. कितना मजेदार फैमिली है ना, सारे बच्चे ओ। हो सकता है आप में से कोई बहुत ही इंटरेस्टिंग हो और इसी में से इसी एग्जाम्पल का हो, पापा भी ए हो, आपकी ममा भी ए हो, और आप सारे भाई बहन, सारे के सारे भाई बहन, कितना क्यूट फैमिली होगा ना, सारे के सारे ओ, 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 मतलब कितना मजेदार फैमिली होगी, है ना। It's good. सो पापा मम्मा O, all brother and sisters, है ना, जितने भी हैं आप सब भाई बहन सारे के सारे ओ, देख लीजिएगा। आज जो मैं आपको 10 कॉम्बिनेशन बना रहा हूं ना, आप सब पूरी दुनिया में इसी 10 कॉम्बिनेशन के अंदर होंगे। लेकिन हाँ, मैं चाहता हूं कि आप समझ के कीजिए, आप रट के मत कीजिए। और हम समझा सकते हैं, आप समझ सकते हैं। क्यों रटेंगे? रटेंगे तो हो सकता है स्लिप कर जाए, समझेंगे तो कुछ स्लिप होने की गुंजाइश नहीं है। अब चले, अब हम आपको अगले क्वेश्चन की तरफ ले चलते हैं और अगले क्वेश्चन में थोड़ा आपको समझना होगा, यहाँ पे थोड़े कंसेप्ट्स हैं, ध्यान दीजिएगा। मैंने कहा मान लो पिताजी हैं वो ए है और माँ जो है वो बी है। क्वेश्चन समझिएगा, पिता जो है वो ए है और माँ जो है वो बी है, ऐसे केस में क्या रिजल्ट आने वाला है? तो पहले एक बात बताओ, पिता ए है तो जीनोटाइप क्या है? आप सब देख रहे हैं अगर पिता ए है तो जीनोटाइप या तो आई ए आई ए है और या तो आई ए आई ओ है। मां अगर बी है तो जीनोटाइप क्या है? या तो आई बी आई है, आई बी है, या तो आई बी आई। यानी आप सब यहां मुझसे पूछेंगे कि सर ए बी और ओ में तो कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि ए बी ओ में तो एक ही तरह का आपने जीनोटाइप बताया है, पर सर यहां ए और बी के केस में तो आपने जीनोटाइप एक से ज्यादा तरह का लिखा है, तो सर यहां पर कंफ्यूजन हो सकता है। अब हम क्या करें, यहां आपने दो तरह के जीनोटाइप दिए हैं। अब समझो जरा मेरी बात समझो, है ना, इसको समझना बहुत जरूरी है, इसलिए मैंने कहा यहां पे थोड़ा अलर्ट होना है। देखो एक बात बताओ, मेरा क्वेश्चन है कि अगर मैं ए रुधिर वर्ग के केस में, अगेन आई रिपीट, मेरा ये क्वेश्चन है कि अगर मैं ए रुधिर वर्ग के केस में किसी जीनोटाइप को लेना चाहूं तो किस जीनोटाइप के केस में ज्यादा कॉम्बिनेशन बनेंगे, जब मैं आई ए आई ए लूंगा या आई ए आई ओ लूंगा?
I am very sure आप समझ रहे हैं, जब मैं आई ए आई ओ लूँगा तो कॉम्बिनेशन ज़्यादा बनेगा, क्योंकि यहाँ पर दूसरा ओ भी है, यहाँ पर नहीं, ए और ए दोनों एक ही आ रहा है। और वैसे ही अगर मैं बी के केस में पूछूँ, अगर मैं कैसा कौन सा जीनोटाइप लूँ जहाँ पे कॉम्बिनेशन ज़्यादा आएँगे, तो आप खुद बोलोगे सर आई बी आई ओ, आप खुद बोलोगे सर आई बी आई ओ। वही बात तो मैं भी कह रहा हूँ। तो यहाँ पर जो आई बी आई ओ जो है, जो मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे कॉम्बिनेशन ज़्यादा होंगे, यहाँ आई ए आई ओ जो है वहाँ पे कॉम्बिनेशन ज़्यादा होगा। तो आप हमेशा वो वाली वैल्यू लो जहाँ पे कॉम्बिनेशन ज़्यादा बन सकते हैं, वहाँ पे गलतियाँ बच होने की गुंजाइश नहीं रहेगी, क्योंकि सारे कॉम्बिनेशन बन के आ जाएँगे, तो एक भी एरर नहीं रहेगा। तो या अगर ये बात नहीं समझ में आ रही है तो मैं आप सबसे कह रहा हूँ इसे रट लीजिए, जो मैं फंडा आपको दे रहा हूँ कि अगर पिताजी ए हैं तो आप हमेशा न्यूमेरिकल करने के लिए ये यूज करेंगे, माँ अगर बी है तो जब न्यूमेरिकल करके रिजल्ट देखेंगे तो हमेशा ये यूज करेंगे। यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, I A I B I A I O, यहाँ तो क्योंकि एक ही तरह का है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, मेरा जो रुधिर वर्ग है वो ए है, ये सच है, मेरा रुधिर वर्ग जो है वो ए है। मान लो मेरी जो वाइफ है उसका रुधिर वर्ग बी है, और लेट मी चेक, मैं अपने बच्चों का रुधिर वर्ग चेक करना चाहता हूँ, तो याद रखना मैं, मेरा जीनोटाइप मुझे पता नहीं है वो आई ए आई ए वाला आई आई ओ वाला है, मेरी वाइफ का जीनोटाइप ये वाला ये वाला मुझे नहीं पता है। लेकिन जब भी मैं अपने बच्चों का रुधिर वर्ग चेक करूँगा तो याद रखना मैं अपना जीनोटाइप आई ए आई ओ लूँगा, वाइफ का जीनोटाइप आई बी आई ओ लूँगा और फिर जाके रिजल्ट चेक करूँगा तो गलती नहीं होगी। ये मैटर नहीं करता है कि आप आई ए आई ए हैं या आई ए आई ओ। न्यूमेरिकल करते समय ए के लिए हमेशा आई ए आई ओ लीजिएगा, न्यूमेरिकल करते समय हमेशा बी के लिए आई बी आई ओ लीजिएगा, आपका आंसर कभी गलत नहीं होगा। अब चलिए हम न्यूमेरिकल की तरफ चलते हैं। तो मैंने कहा इधर देखो दोस्त, है ना, इधर देखो, मैंने कहा इधर आओ, ठीक है। पिता जो है वो ए है, तो ए का मतलब क्या है, आई ए आई ओ है। माँ जो है वो बी है, बी का मतलब क्या है, आई बी आई ओ। अब कंफर्म हो गया ना, ये देखो माँ जो है वो क्या है, आई बी आई ओ है। अब यहाँ पे आप कॉम्बिनेशन बनाओ पहले, सबसे पहले ये देखो कॉम्बिनेशन क्या बन रहा है, आई ए आई बी। अब ये चीजें तो आपको याद हो चुकी होंगी, सारा गेम कॉम्बिनेशन का। दूसरा क्या बन रहा है, ये देखो आई ए आई ओ, ये देखो आई ए आई ओ कॉम्बिनेशन में I B I A I O. तीसरा क्या मिल रहा है, ये देखो ये वाला कॉम्बिनेशन देखो आई बी आई ओ। मतलब बहुत ही फनी टॉपिक है, है ना, ध्यान दो। ये चौथा कॉम्बिनेशन क्या बना, आई ओ आई ओ, ये देखो आई ओ आई ओ आई ओ आई ओ। स्क्रीन पे देखो आप सारी चीजें देख रहे हैं। अब मुझे ये बताओ आई ए आई बी क्या होता है, यहाँ देखो आई ए आई बी से ए बी होता है, वाओ बहुत बढ़िया। आई आई ओ से क्या होता है, आई आई ओ से ए होता है। आई बी आई ओ से क्या होता है, मिलान करो बी होता है। और आई ओ आई ओ से क्या होता है, ओ होता है। सर ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग हो गई, यानी अगर पिता ए हो और माँ बी हो तो यहाँ बच्चे किस तरह के हो सकते हैं, सारे तरह के, ऑल टाइप्स। ओके, क्योंकि सारे कॉम्बिनेशन पहले आपको पता होने चाहिए।
सो, कौन कौन से कॉम्बिनेशन हैं आपको दिख रहे हैं, ठीक है, ये सारे कॉम्बिनेशन हैं। अब चले हम लगे हाथों इन न्यूमेरिकल्स की तरफ जाते हैं। आप मुझे बताओ, पिताजी ए है, माताजी ए है, तो जीनोटाइप क्या लोगे? सर आई ए आई ओ पिता के लिए और माँ के लिए भी आई आई ओ ही लेंगे, क्योंकि दोनों ए और ए हैं। चलो लेट मी चेक, अगर पिताजी आई ए आई ओ हो गए, इधर देखो, माँ जो है वो आई ए आई ओ हो गई, तो बच्चे कैसे होंगे? पांचवा केस है, आप खुद देखो ना, यहाँ देखो क्या आ रहा है, आई ए आई ए आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आई ए ए का मतलब ए, अब तो आप याद कर लो। दूसरा कॉम्बिनेशन क्या आ रहा है? आई ए आई ओ। आई आई ओ का मतलब क्या होता है? ए। तीसरा कॉम्बिनेशन क्या आ रहा है, है ना, तीसरा कॉम्बिनेशन क्या आ रहा है? आई ए आई ओ फिर आ रहा है। और चौथा कॉम्बिनेशन क्या आ रहा है? आई ओ आई ओ आ रहा है। अब मुझे ये बताओ, ये क्या है? ए ए, ये क्या है? ए, और ये क्या है? ओ। तो सारे कॉम्बिनेशन हो गए, सारे कॉम्बिनेशन हो गए। यानी अगर मैं पूछूं पिता ए है, माँ ए है, तो बच्चे कैसे होंगे? या तो ए या तो ओ। आप इस रिजल्ट में देख सकते हैं आपके सामने। अब तो आप सब बहुत ही फास्ट हो चुके होंगे। कुछ लोग तो उनको ऐसा लगता होगा सर आप बहुत स्लो चल रहे हैं सर, फास्ट चलिए। अब तो लगेगा ही लगेगा, क्योंकि एक बार कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। बट स्टिल मुझे पता है अभी कुछ बच्चे ऐसे हैं, एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट जो अभी भी थोड़ा स्लो हैं। मुझे सबको लेके चलना है, कहते हैं ना सबका साथ सबका विकास, तो सबको लेके चलना है। पर अच्छा है कि आप ऐसे फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा विद्यार्थी फास्ट हो चुके हैं। It's so good, so nice of you. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब इसे इरेज करते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ठीक है, इधर आइए। आप ऐसे कितने विद्यार्थी ऐसे हैं जो मुझे इसका आंसर बता सकते हैं? पिताजी भी हैं, माताजी भी हैं, बच्चे कैसे होंगे? पहले आपको करना कुछ नहीं है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको क्या करना है, जीनोटाइप देख लीजिए। आई बी आई ओ पिताजी का, आई बी आई ओ माताजी का, है ना, दोनों का बी बी है। इधर देखो, पिताजी हो गए आई बी आई ओ, इधर देखो माताजी हो गई आई बी आई ओ। मैं सारे ही आपके सामने करूंगा। ओके, आई बी आई ओ, यहां पे देखो, यहां पे कॉम्बिनेशन क्या बना, आई बी आई बी। यहां पे कॉम्बिनेशन देखो क्या बना, आई बी आई ओ। यहां पे कॉम्बिनेशन क्या बना, ये देखो, बी हमेशा पहले लिखो, ए या बी, ओ हमेशा बाद में। और चौथा कॉम्बिनेशन क्या बना, आई ओ आई ओ। तो ये बताओ, I B I B B, I B I O B, I B I O B, I O I O, तो रिजल्ट क्या हुआ? यहां पे भी आपको रिजल्ट मिला दोस्त, बच्चे या तो बी होंगे या तो ओ होंगे, बच्चे या तो बी होंगे या बच्चे ओ होंगे। आप में से सबका जवाब यस आना चाहिए। और आप में से कई लोगों ने कर लिया होगा और उनके चेहरे पे छोटी छोटी सी मन से स्माइल आ गई होगी, वो कॉन्फिडेंस वाली, सर अब मैं कर ले रहा हूँ, आपको बहुत ज़्यादा स्लो चलने की ज़रूरत नहीं है। कोई बात नहीं, चार ही तो और बचे हैं, उसे भी कर लेते हैं। चलो, तो ये चीज़ मैं ऐसे इरेज कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे किसी का डाउट नहीं है, मैं एकदम बच्चों की तरह कर दे रहा हूँ, एक बार पूरा का पूरा दसों बच्चों की तरह कर रहा हूँ, ठीक है। और आप लोग तो बड़े हैं, अगले साल तो कलेक्टर हो जाएंगे, है कि नहीं? डीएसपी हो जाएँगे, सोचिए, और पूरा देश संभाल रहे होंगे। तो आप लोग तो बड़े लोग हैं, बच्चों की तरह तो मैं कर रहा हूँ, लेकिन आप बड़े हैं, ठीक है, इधर आइए। पिताजी ए है, माताजी ए बी है। पिताजी ए का मतलब आई आई ओ ले लो। माता जी क्या है? ए बी है। ए बी का मतलब आई आई बी ले लो, ठीक है। तो आई आई और आई ए आई बी का कॉम्बिनेशन देखते हैं, चलो। आई ए आई ओ और आई ए आई बी का कॉम्बिनेशन, यानी पिताजी ए हैं, माता जो है ए बी है, तो बच्चे कैसे होंगे? जीनोटाइप आपके सामने, कॉम्बिनेशन क्या होगा? ये देखो, कॉम्बिनेशन होता है आई ए आई ए। आई आई ए का मतलब क्या होता है दोस्त? ए। कॉम्बिनेशन क्या होता है? ये देखो आई आई बी। आई आई बी का मतलब क्या होता है? ए बी, ए बी। इधर देखो, अगला कॉम्बिनेशन क्या होता है? आई ए आई ओ। आई आई ओ का मतलब क्या? ए। और अगला अगला कॉम्बिनेशन देखो क्या होता है? आई बी आई ओ। आई बी आई ओ का मतलब बी। तो आंसर क्या मिला? अगर पिताजी ए हो, माता ए बी हो, तो बच्चे कैसे होंगे? या तो ए होगा या ए बी होगा या बच्चा बी होगा। यानी यहां आते हैं, इधर आओ, तो यहां पे रिजल्ट क्या लिखूं? या तो ए या तो बी या तो ए बी। यानी ओ लिख के मैं काट दूं, बात सही है, ओ नहीं होगा, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, तीन और बचे। पिताजी बी हैं, माताजी ए बी हैं, तो बी के लिए पिताजी को क्या लोगे? आई बी आई ओ। माताजी ए बी हैं तो क्या लोगे? आई ए आई बी। यानी यहां पर आपको क्या करना है, इधर आओ, यहां पे देखो क्या करना है, ठीक है। पिताजी बी हैं, माता ए बी है, तो जीनोटाइप आपको याद हो चुका है, आई बी आई ओ। अब तो ये है कि मैं भी टाइम पास कर रहा हूं आपके साथ, क्यों? क्योंकि एक बार कर देता हूं बस। कुछ बच्चे हैं जो स्लो हैं, लेकिन वो बार बार प्रैक्टिस करेंगे। अब यहाँ कॉम्बिनेशन देखो, ये देखो आई ए आई बी, हमेशा ए पहले लिखो, भले बी इधर है कोई बात नहीं, ए पहले लिखने की आदत डालो। ये देखो आई बी आई बी, ये देखो आई ए आई ओ, ये देखो आई बी आई ओ, आई बी। एक बात देखो, ए आई ए आई बी से क्या होता है? A B. I B I B से क्या होता है? बी। आई आई ओ से क्या होता है? मैंने भी रट लिए हैं, इतनी बार लगाया रट गया, अभी लगाओ रट जाएगा। यहां पे देखो बच्चे कैसे होंगे, या तो ए होगा या तो बी होगा या ए बी होगा, है ना। यहां देखो तो बच्चे क्या, इस केस में भी ए होगा, बी होगा और ए बी होगा। तो ए होगा, बी होगा और ए बी होगा, आपको ये कॉम्बिनेशन दिख रहे हैं। और आगे बढ़ते हैं, पिताजी अगर ए है, माताजी ओ है, तो बच्चे कैसे होंगे? देखो यहां ध्यान देना, पिता ए है, माता ओ है, तो पिता ए के लिए क्या यूज करोगे? आई आई ओ। माता ओ के लिए क्या यूज करोगे? आई आई ओ। इधर आओ, इधर आओ, पिता ए है, माता ओ है, इधर आ जाओ।
पिता ए है, माता ओ। ए के लिए क्या लिखा था? आई ए आई ओ। ओ के लिए क्या लिखा था? आई ओ आई ओ। रिजल्ट्स क्या होगा आप खुद देखो, आई ए आई ओ। रिजल्ट क्या होगा ये देखो, आई ए आई ओ। रिजल्ट क्या होगा? आई ओ आई ओ। रिजल्ट क्या होगा? आई ओ आई ओ। अब ये देखो, ये क्या होता है? ए। ये क्या होता है? ए। ये क्या होता है? ओ। ये क्या होता है? ओ। तो रिजल्ट क्या आया? या तो ए होगा या तो ओ होगा। लास्ट, पिता बी माता ओ, उसके बाद खत्म कहानी। पिता बी यानी आई ए आई बी आई ओ, माता ओ आई ओ आई ओ। अब इस वाले कॉम्बिनेशन में आते हैं। इस बार, इस बार देखो, पिता को मैंने कर दिया बी और मां को कर दिया ओ। तो बी के लिए जीनोटाइप क्या लिखा? आई बी आई ओ। ओ के लिए क्या लिखा? आई ओ आई ओ। कॉम्बिनेशन क्या किया? आई बी आई ओ। कॉम्बिनेशन क्या किया? आई बी आई ओ। ओके, ये सारे के सारे कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं। आप देख लो क्वेश्चंस बहुत ही मजेदार है, बहुत ही फनी क्वेश्चंस है, ठीक है। और इसमें मुझे नहीं लगता कि आप में से किसी को कोई डाउट होने वाला है। ये सारे क्वेश्चंस अच्छे से देखना। ओके, अब उम्मीद करता हूं कि इस न्यूमेरिकल में आप एग्जाम अगर दे रहे हैं, सिविल सेवा की परीक्षा की, कोई भी, कोई भी परीक्षा दे रहे हैं, तो अब आपका ये न्यूमेरिकल गलत नहीं होगा। सिर्फ ध्यान में रखिएगा जीनोटाइप क्या यूज करना है, किस कॉम्बिनेशन में, आपके आंसर आ जाएंगे। एक और न्यूमेरिकल है, एक और न्यूमेरिकल है, और वो न्यूमेरिकल है सेक्स लिंक कैरेक्टर्स का, जिसे हम कहते हैं लिंग सहलग्न गुण। क्या होता है लिंग सहलग्न गुण? उधर आइए जरा आगे आपको बता दें। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, अगले न्यूमेरिकल की तरफ। सो दो न्यूमेरिकल हैं जो पूरी बायोलॉजी में यानी पूरी साइंस में बनते हैं और जहां पे क्वेश्चंस हैं आपके पेपर में। आप लगाइए ना, प्रैक्टिस कीजिए, आपको जितने भी क्वेश्चन मिलेंगे इन दो न्यूमेरिकल से सारे के सारे आपके लगे होंगे। सो अगला न्यूमेरिकल है लिंग सहलग्न गुण। अगला है लिंग सहलग्न गुण, जिसे आप कहते हैं सेक्स लिंक कैरेक्टर्स। इसे आप लोग कहते हैं सेक्स लिंक कैरेक्टर्स। अब बात होती है सेक्स लिंक कैरेक्टर्स क्या होते हैं। कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं, कुछ ऐसे गुण होते हैं जो थ्रू सेक्स यानी माँ बाप से अगली पीढ़ी में आपके अंदर जाते हैं। इनके लिए नाम दिया गया, हेडिंग दी गई, लिंग सहलग्न गुण, यानी सेक्स के साथ जुड़कर अगली पीढ़ी में गुणों का जाना। तीन बीमारियां हैं जनरली जो हम लिंग सहलग्न गुण में रखते हैं। एक आध बार तो आपके परीक्षा में क्वेश्चन तक पूछा गया इनमें से कौन सा सुमेलन सही है। तो एक सुमेलन में लिखा था लिंग सहलग्न गुण के सामने तीन बीमारियों के नाम, और वो तीन बीमारियां आप सबको जाननी है। ये तीनों बीमारियां सही लिखी गई थी उस परीक्षा में, लिंग सहलग्न गुण के अंदर आती हैं। कौन कौन सी, इधर देखिएगा। एक जिसे आप कहते हैं हीमोफीलिया, अंग्रेजी हिंदी दोनों भाषा में haemophilia, okay, H A E, haemophilia. दूसरा है सिकल सेल एनीमिया, दूसरा है सिकल सेल एनीमिया। अंग्रेजी भाषा में भी यही यूज होगा, सिकल सेल एनीमिया। और एक बीमारी और होती है, पता क्या, वर्णांधता। एक और बीमारी है जिसे हम कहते हैं वर्णांधता। अंग्रेजी भाषा में आप कहते हैं कलर ब्लाइंडनेस। अंग्रेजी भाषा में आप कहते हैं कलर ब्लाइंडनेस। ओके, अंग्रेजी भाषा में आप कहते हैं कलर ब्लाइंडनेस। तो हीमोफीलिया, सिकल सेल एनीमिया और वर्णांधता, ये तीन बीमारियां हैं। ये तीन बीमारियां ध्यान दीजिएगा। और इन तीन बीमारियां, तीनों की तीनों बीमारियां माँ बाप से बच्चों में चलती हैं। कैसे चलती हैं वो न्यूमेरिकल मैं आपको कराने वाला हूं, पर उस न्यूमेरिकल पर जाने के पहले एक एक लाइन में बता दूं ये बीमारियां एक्चुअल में होती क्या है। हीमोफीलिया एक रुधिर की प्रॉब्लम है। अगर रुधिर बहता है तो रुधिर का थक्का नहीं जमता, और अगर रुधिर का थक्का नहीं जमेगा दोस्त तो अच्छा खासा रुधिर आपके शरीर से निकल जाएगा, और अच्छा खासा रुधिर शरीर से निकल जाएगा तो शरीर के अंदर ऊर्जा की कमी हो जाएगी, पल्स लेवल डाउन हो जाएगा और हमारी मृत्यु हो जाएगी। यानी इस बीमारी में जनरली कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स होती, कुछ ऐसे प्रोटीन्स होते हैं जो मानव के शरीर में नहीं बनते हैं, जिससे रुधिर बहने पर रुधिर का थक्का आसानी से नहीं जमता है। ये लॉजिक है। और ये बीमारी को हम रॉयल डिजीज भी कहते हैं। इस बीमारी को रॉयल डिजीज के नाम से भी जानते हैं, राजशाही बीमारी, क्योंकि सबसे पहले ये ब्रिटिश क्राउन, ब्रिटिश फैमिली में देखा गया। सुना होगा ब्रिटिश फैमिली किसको बोलेंगे, प्रिंस चार्ल्स, महारानी, है ना, उस वाली एलिजाबेथ, उस वाली फैमिली में सबसे पहले देखा गया, इसलिए इस बीमारी को हीमोफीलिया के नाम से बोला गया, सॉरी रॉयल डिजीज के नाम से भी बोला गया। ठीक है, अच्छा, सिकल सेल एनीमिया क्या होता है? कभी भी अगर एनीमिया शब्द हो, एप्लास्टिक एनीमिया, मीरोब्लास्टिक एनीमिया, बहुत तरह के एनीमिया होते हैं, हिमोराइजिक एनीमिया, यहाँ पे क्या है, sickle cell anaemia. So anaemia का मतलब कुछ ना कुछ रुधिर से जुड़ा हुआ प्रॉब्लम है। आपको पता है हम लोगों के शरीर में जो आरबीसी होता है, आरबीसी जानते हैं, लाल रुधिर कणिकाएं, परिवहन तंत्र या परिसंचरण जब आपको पढ़ाऊंगा तो मैं आरबीसी के बारे में बताऊंगा। ये जो आरबीसी है, लाल रुधिर कणिका है, ठीक है, ये हम सबकी बॉडी में उभय अवतलीय होता है। इसका शेप कैसा होता है? उभय अवतलीय, अंग्रेजी भाषा में कहते हैं बाइकॉनकेव, उभय अवतलीय होता है। और इसी आरबीसी के अंदर पाया जाता है हीमोग्लोबिन।
यही हीमोग्लोबिन होता है जो ऑक्सीजन को लेकर और पूरे शरीर में परिवहन करता है। और इसी तरह ऑक्सीजन पूरे शरीर में फैल जाता है। जो फेफड़े में जाता है, वो इसी हीमोग्लोबिन के साथ एब्जॉर्ब होकर पूरी बॉडी में पहुँच जाता है। किंतु ये ऐसी बीमारी है जहाँ आरबीसी का जो शेप होता है, ये आरबीसी जो सामान्य पुरुषों में, सामान्य मानव में जो है, वो बाइकॉनकेव होता है, वो हसियानुमा हो जाता है। हसियानुमा का मतलब होता है सिकल शेप। ये हसियानुमा हो जाता है, यानी सिकल शेप हो जाता है। हसिया जानते हो, एक आता है ना, एक इंस्ट्रूमेंट आता है, इससे हम लोग घास वास काटते हैं खेतों में, उसका शेप ऐसा ही होता है और वो शेप होता है सिकल शेप, है ना। सिकल शेप को हिंदी में बोलते हैं हसियानुमा, लेकिन अंग्रेजी भाषा में बीमारी का नाम दिया गया। ऐसा नहीं बोला गया हसियानुमा कोशिका एनीमिया, ऐसे तो कुछ होता नहीं है, क्योंकि ये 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 संज्ञा है, नाम है, तो नाम अंग्रेजी हिंदी दोनों में वही रहेगा। तो सिकल सेल एनीमिया ये ऐसी बीमारी है जहाँ पर जो जो आरबीसी का शेप होता है वो आरबीसी का शेप सामान्य उभयअवतली ना रहकर हंसियानुमा हो जाता है। अब आप मुझे बताइए इसका क्षेत्रफल और इसका क्षेत्रफल, ये देखिए ये श्रिंक हो गया है, इसका क्षेत्रफल कम हो गया है, तो यहाँ पर जो हीमोग्लोबिन होगा वो सामान्य लेवल का ऑक्सीजन नहीं ले जा पाएगा। ऑक्सीजन को ले जाने की क्षमता इस तरह के पुरुषों में, महिलाओं में कम होगी और ये व्यक्ति कमजोर होगा। और इसके पीछे जिम्मेदार क्या है? आपकी फैमिली। कभी कभी ऐसा होता होगा, आप लोग देखते होंगे, कुछ लोग कहते होंगे इस खानदान में शादी नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? कुछ ऐसी जेनेटिक बीमारियाँ हैं जो उनके खानदान के पेरेंट्स से उनके बच्चों में, उनके बच्चों में जा रही हैं। ठीक है, ये कुछ ऐसी ही बीमारियाँ हैं। यानी जिस खानदान के लोगों में सिकल सेल एनीमिया होगा, है ना, हीमोफीलिया होगा, वर्णांधता होगा, उसी खानदान में इस तरह की बीमारियाँ चलती हैं। कैसे चलती हैं वो तो हम न्यूमेरिकल आपको बताएँगे, कैसे बीमारियाँ चलती हैं उसका हम आपको न्यूमेरिकल बताएँगे। लेकिन आपको एक बात बता रहा हूं, सिकल सेल एनीमिया क्या होता है आपको समझ में आ गया। ये एक ऐसी बीमारी है जहाँ पर मानव के शरीर के अंदर का जो आरबीसी होता है उसके जो आकार होता है वो श्रिंक हो जाता है। नॉर्मल आकार जो उभयअवतली होता है, हम सब में उभयअवतली है, वो श्रिंक होकर हंसियानुमा हो जाता है। एरिया क्षेत्रफल कम हो जाने से ऑक्सीजन सामान्य स्तर पर अब मानव के शरीर में नहीं जाता है, मानव कमजोर रहता है। जिस भी बंदे को सिकल सेल एनीमिया होता है, डॉक्टर कहता है भाई देखो ज्यादा दौड़ो नहीं, भाई देखो ज्यादा कूदो नहीं, भाई देखो ज्यादा साइकिल वाइकिल मत चलाओ। ठीक है, क्यों? क्योंकि आपकी बॉडी में उस कंडीशन में ऑक्सीजन परिवहन की क्षमता ज्यादा चाहिए जो नहीं होगी, जो नहीं होगी मतलब नहीं है, ये कारण है। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो एक ये हो गया। वर्णांधता क्या होता है? वर्णांधता क्या होता है आपको एक बात बताता हूं, सुनिएगा वर्णांधता केस में। ठीक है, तो मेरे ख्याल से आप हीमोफीलिया और ये बीमारियाँ समझ चुके हैं। एक लाइन आपको बताता हूं वर्णांधता एक्चुअल में है क्या, सुनो। आपको पता है हम लोगों के आंख के अंदर एक जगह होती है जहाँ पर प्रतिबिंब बनता है, उस जगह को बोलते हैं दोस्त रेटिना। ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिव पेपर में भी इसको आगे हम लोग आंख के बारे में बात करेंगे, ठीक है, आंख के बारे में बात करेंगे, आई बॉल के बारे में, जब हम लोग सेंस ऑर्गन पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन पहले आपको बताऊं, रेटिना आंख के अंदर ऐसी जगह होती है, अंग्रेजी में भी रेटिना ही कहते हैं दोस्त, जहां पर प्रतिबिंब बनता है। तो हमारी आंख में प्रतिबिंब यानी इमेज कहां बनता है? तो हम सबकी आंख में जो प्रतिबिंब या इमेज होता है वो रेटिना में बनता है। तो हम सबकी आंख में प्रतिबिंब कहां बनता है? हम सबकी आंख में जो प्रतिबिंब है वो रेटिना में बनता है, ठीक है। अब जरा एक बात समझिएगा, रेटिना में दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। रेटिना में दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। एक कोशिका जिसको हम कहते हैं रॉड सेल, दूसरी कोशिका जिसको हम कहते हैं कोन सेल। फिर बता रहा हूं, आंख में जो रेटिना होती है उसमें दो प्रकार के सेल्स होते हैं, दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। एक जिसको बोलते हैं रॉड कोशिका और दूसरा जिसे कहते हैं कोन कोशिका। पता है, रॉड कोशिका ऐसी कोशिकाएं होती हैं जो लाइट के बारे में अनुभव कराती हैं, यानी प्रकाश के बारे में अनुभव कराती हैं। और अगर प्रकाश के बारे में अनुभव कराती हैं तो आपको पता चलता है कि ये डे है या नाइट है। तो सीधा कहने का मतलब है कि आप उजाला या अंधेरा का अनुभव किससे करते हैं? तो सीधा उत्तर है रेटिना में पाए जाने वाले रॉड कोशिकाओं की मदद से हमें उजाला और अंधेरे का अध्ययन होता है। वहीं दूसरी तरफ जो कोन कोशिकाएं होती हैं, उन कोन कोशिकाओं के माध्यम से हमें वर्णों के बारे में पता चलता है। वर्णों का मतलब कलर्स के बारे में। अब आप सीधा गेस कर सकते हैं कि अगर वर्ण अंधा है, यानी वर्ण को विभेद करने की क्षमता ढंग से नहीं आ रही है, ये सीधा मतलब कि यहां पर कौन सेल में कोई ना कोई डैमेज होगा, और लिटरली ऐसा होता है। यानी कहने का मतलब है वर्णांधता नामक बीमारी में आपके रेटिना के अंदर पाया जाने वाला जो कोन कोशिका होती है वो डैमेज होती है, और ये बाई बर्थ होती है, क्योंकि ऐसे जीन आपकी फैमिली में चल रहे होते हैं जिससे कारण आप डिफरेंट तरह के रंगों को एक साथ विभेद कर पाना आपके लिए डिफिकल्ट होता है। यह बीमारी कहलाती है क्या? वर्णांधता। ये बीमारी कहलाती है वर्णांधता। तो मेरे ख्याल से आपको ये सारी बीमारियों के बारे में मैंने आपको ब्रीफ में समझा दिया है। अब आपको यहां पर किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और आगे बढ़ो। अब इनके न्यूमेरिकल्स कैसे करेंगे, ठीक है, इनके न्यूमेरिकल्स कैसे करेंगे। सो, इनके न्यूमेरिकल्स को करने के लिए फिर वही चलना होगा जैसे हमने पीछे देखा था। क्या देखा था? जीनोटाइप, फिनोटाइप। यहां पर भी आते हैं हम जीनोटाइप और फिनोटाइप पर, ध्यान देना। देखो होता क्या है जीनोटाइप और फिनोटाइप में। सबसे पहले मैंने क्या किया, एक तरफ लिखा गुण मतलब कैरेक्टर्स, कैरेक्टर्स का मतलब मैंने लिखा फिनोटाइप, कैरेक्टर मतलब मैंने लिखा फिनोटाइप। वहीं दूसरी तरफ मैंने लिखा जीनोटाइप, वहीं दूसरी तरफ मैंने लिखा जीनोटाइप। और जीनोटाइप भी आपको बताऊं तो पिता के लिए कुछ और होगा और माता के लिए कुछ और होगा।
तो यहाँ पे भी आपको पूरा एक चार्ट बनाना है। जैसे आपने ब्लड ग्रुप में एक चार्ट बनाया था, वैसे ही आपको इस न्यूमेरिकल में भी एक पूरे चार्ट बनाना होगा। जो मैं खींच रहा हूं वो आप भी खींचे, वो आप भी उतारिए, क्योंकि याद तो आपको यही करना है और इसी याद करने के बाद आप पूरा का पूरा न्यूमेरिकल कर रहे होंगे। जैसे रुधिर वर्ग में आपने क्या किया था, ध्यान दो आप सबने, और आप सबको बता रहा हूं, ये वीडियो इतनी बार सुनिएगा कि क्वेश्चन पक्का हो जाए। ये वीडियो इतनी बार सुनिएगा और इसको बैठ कर सॉल्व कीजिएगा कि ये क्वेश्चन पक्का हो जाए, और ये हर किसी को शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि मैं हमेशा देखता हूं कि आप जैसे विद्यार्थी बहुत अच्छे हैं, बहुत पढ़ते हैं, मुझे आप में से किसी में डाउट नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, आप क्या पढ़ते हैं और कैसे पढ़ते हैं। मैंने ऐसे कई विद्यार्थियों को देखा है जो बारह बारह घंटा, चौदह चौदह घंटा पढ़ते हैं। उनको देख के मुझे तरस भी आता है, ना खाने के बारे में पता है, ना पीने के बारे में पता है, ठीक है, पूरी तरह से दे डेडिकेटेड, वो बहुत ही ईमानदार विद्यार्थी है। पर प्रॉब्लम क्या है, वो क्या पढ़ रहे हैं, क्योंकि आज रिसोर्सेज बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा संसाधन है। अब यहीं पर सबसे ज्यादा दिक्कत, और वहां पर दुख भी होता है जब विद्यार्थी इतना पढ़ता है और पढ़ने के जब वो एग्जाम देता है, बदलता, प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं होता है, तो सोचना यही पड़ता है फिर वो पढ़ क्या रहा था। तो मैंने आपको हिंट दे दिया है, बहुत ज्यादा नहीं पढ़ना होता है, कम पढ़ना होता है और काम का पढ़ना होता है। लेकिन वो कम में क्या पढ़ना है वो समझना बहुत जरूरी है, और जब तक आप वो नहीं समझ पाएंगे, तरीका आपको पता होना चाहिए, तब तक आप इस एग्जाम को निकाल नहीं पाएंगे। मैं हमेशा कहता हूं, कम पढ़िए, काम का पढ़िए, कलेक्टर बन जाइए। ज्यादा पढ़िए, फालतू पढ़िए, वही अगल बगल घूमते रहिए या तो कहीं होकर मास्टर बन के पढ़ाते रहिए। ये मेरा लॉजिक है, मेरी फिलॉसफी है, ठीक है। So to the points, come on the to the points and crack this examination, it's very easy. कभी कभी सुनते होंगे कोई विद्यार्थी का छह घंटा पढ़ता होगा और IAS में निकल जाता होगा। क्यों निकल जाता होगा? The way as he is following, उसकी स्ट्रेटजी, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, जितनी जल्दी आप समझ जाइए आपके लिए एग्जाम कप ऑफ टी हो जाएगा, यानी उतना ही आसान हो जाएगा। प्रॉब्लम क्या है, इतने जेरोक्स, इतने मटेरियल, इतने रिसोर्सेज, इतने करंट अफेयर, इतने मोड्स, प्रॉब्लम यही हो गया है कि इसमें क्या काम का है या नहीं काम का है, ये कैसे डिसाइड होगा। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं, जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूं, इन चीज़ों के फंडे को याद रखिएगा, इन चीज़ों को, इन वीडियोस को शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने हर मित्र के साथ, अगर आप एक ईमानदार विद्यार्थी हैं तो। मैं चाहता हूं कि ये चीज़ें जो मैं आपको बना रहा हूं, जो चीज़ें मैंने समझाई हैं, जो चीज़ें मैंने बनाई हैं, जो मैंने डेवलप किया है, वो चीज़ें हर विद्यार्थी तक पहुंचना चाहिए, नहीं तो मेरा इस प्लेटफॉर्म पर आने का मकसद पूरा नहीं होता है।
ओके, सो आइएगा फिनोटाइप्स और जीनोटाइप्स में। अब मैंने आपको बोला इन तीन बीमारियों से जुड़े न्यूमेरिकल्स करने वाले हैं। मैं यहाँ पे तीन गुणों को लिखता हूं, फिर आपको बताता हूं क्या होता है। पहला गुण मैंने लिखा सामान्य। आप चुपचाप उतारते रहिए जैसा मैं कह रहा हूं। अभी धीरे धीरे देखिए इसमें भी इंटरेस्ट आ जाएगा, इसके भी सारे क्वेश्चन आप सॉल्व करने लगेंगे। सामान्य यानी नॉर्मल। दूसरा केस जो है उसे हम बोलते हैं वाहक। वाहक का मतलब होता है दोस्त दैट इज कैरियर. वाहक का मतलब होता है कैरियर। और तीसरा केस होता है जिसे हम कहते हैं बीमार। बीमार का मतलब होता है डिजीज। बीमार का मतलब होता है डिजीज। तो मैंने आपको तीन केस दे दिया, मैंने आपको तीन केस दे दिया। कौन सा? पहला केस दे दिया पिता या माता सामान्य है। दूसरा केस दे दिया वाहक का कुछ केस है। तीसरा केस मैंने आपको दे दिया बीमार का केस है। ओके, तो कौन कौन से जीनोटाइप यूज करेंगे? तो जीनोटाइप यूज करें, पिता नॉर्मल है तो आप एक्स वाई यूज कीजिएगा, मां अगर नॉर्मल है आप एक्स एक्स यूज कीजिएगा। पिता वाहक कभी नहीं होता है, तो मैंने लिख दिया फादर नेवर बी कैरियर ना, पिता कभी भी वाहक नहीं होता है। मां वाहक होती है और अगर मां वाहक है तो मां का जीनोटाइप एक्स सी एक्स यूज कीजिएगा। पिता बीमार हो सकता है और अगर पिता बीमार है तो एक्स सी वाई है, और अगर मां बीमार है तो उसका जीनोटाइप आप एक्स सी एक्स सी यूज कीजिएगा। ये ध्यान रखिए, आप जहन में बैठा लीजिए, स्क्रीन देखिए, इसको पहले समझिए। जब तक आप इसको नहीं समझेंगे क्या हो रहा है, और ये चीज आपको याद रखनी पड़ेगी। अगर आपने ये याद रख लिया तो लिटरली बता रहा हूं, आपको कभी भी किसी भी एग्जाम में एग्जामिनर कंफ्यूज नहीं कर सकता है। दोस्त ध्यान रखना, इट्स माई चैलेंज. ओके, और फालतू बातें मैं करता नहीं हूं, ठीक है, आप धीरे धीरे समझ जाएंगे। तो अब जैसे बताओ कि हम में से कोई, समझिएगा, sickle cell anaemia, colour blindness, haemophilia है, इतना कॉमन बीमारी नहीं है कि आप में से दस लोग हाथ उठा देंगे, बहुत ही rare of the rare, rarest of the rare होता है। मैं आपको लिटरली बताऊं तो मैं अपने 20 साल के पठन पाठन में, पठन तो नहीं पाठन, पठन तो और पीछे से चल रहा है ना, कि पाठन में यानी टीचिंग में मैंने ये देखा कि मुझे हीमोफीलिया का आज तक कोई नहीं मिला। सिकल सेल एनीमिया और कलर ब्लाइंडनेस मुझे बहुत मिले। हीमोफीलिया आज तक मैंने अपने 20 वर्ष में अपनी कक्षाओं में कभी नहीं देखा है, ठीक है। हीमोफीलिया, कलर ब्लाइंडनेस और सिकल सेल एनीमिया मुझे मिले, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूं कि मान लो हम में से हम सब नॉर्मल हैं, ना तो सिकल सेल एनीमिया है, ना कलर ब्लाइंडनेस है, ना हीमोफीलिया है, तो हम क्या बोलेंगे? हम एज अगर मैं मेल हूं तो मैं अपना क्रोमोसोम एक्स वाई यूज करूंगा, कोई फीमेल है उसमें इसमें से कोई बीमारी नहीं है तो इन बीमारी के लिए वो सामान्य है, वो अपना एक्स एक्स क्रोमोसोम यूज करेगी। बीमारी अगर मान लो मैं सिकल सेल एनीमिया से ग्रसित हूं, मैं परेशान हूं, तो मैं अपना जीनोटाइप क्या यूज करूंगा? एक्स वाई, अपने बच्चे को चेक करना हो। और कोई महिला है अगर वो सिकल सेल एनीमिया से ग्रसित है तो वो अपना जीनोटाइप एक्स सी एक्स सी यूज करेगी, फिर वो कॉम्बिनेशन करके रिजल्ट निकालेगी।
अब एक केस और बचा, वो है वाहक। वाहक क्या होता है? वाहक नर नहीं होते हैं, वाहक सिर्फ मादा होती है, फीमेल्स होती हैं। यानी फीमेल्स में कुछ इस तरह का गुण होता है कि फीमेल उस बीमारी के गुण को अपने अंदर छुपा के रख सकती है और वो अगली पीढ़ी में जाकर अपने बच्चों में उस बीमारी के रूप में उसको प्रदर्शित कर सकती है। उस तरह की मां वाहक होती है। यानी कहने का तात्पर्य है फीमेल आपको दिखेगी एकदम नॉर्मल, पर पता क्या चल रहा है उसके अंदर वो जीन छुपा हुआ है जो अगली पीढ़ी में उसके बच्चों में जाकर वहां एक्सप्रेस हो गया। तो ऐसी महिला जिसके अंदर जीन है और छुपा हुआ है और अगली पीढ़ी में जाके एक्सप्रेस होता है उसके बच्चों के अंदर, लड़के या लड़की के अंदर किसी भी तरीके से, तो वो मां वहां पर वाहक कहलाती है। तो फीमेल में तीन कंडीशन हो गई। पहला, जीन ही ना हो, प्रॉब्लम ही ना हो। दूसरा, जीन हो और छुपा हो, अगली पीढ़ी में जाके बच्चों में आ जाए, वाहक मां। और तीसरा, जीन भी हो और मां को बीमारी भी हो तो वो बीमार मां है। तीन कंडीशन हो गए। पिता के केस में या तो सामान्य है या तो फिर बीमार है। रट लीजिएगा। आप लोगों ने सुना होगा कुछ मॉस्किटोज के बारे में, मच्छरों के बारे में, और सारे के सारे मॉस्किटोज जो वाहक होते हैं, चाहे वो डेंगू लेकर जाएं, जिसे फीमेल एडीज कहते हैं। देखिए फीमेल मादा एडीज, आपने एलिफेंटियोसिस सुना होगा जिसे हिंदी में हाथी पांव कहते हैं, मादा क्यूलेक्स, वहां पे भी मादा है। मलेरिया जो कि बहुत कॉमन है, एनाफिलीज, वो भी एनाफिलीज भी कौन सा, मादा एनाफिलीज। हर जगह पर आपको मादा मादा और मादा ही आपको क्या मिल रहा है, दे आर द कैरियर्स, वो वाहक है। तो आप नेचर में भी ये चीजें दे सकते हैं। अब आपको लोग सर महिलाएं ही वाहक क्यों हो रही हैं? अब देखो यहां पर बात करने की चीज नहीं है अभी, इसके लिए आपको जेनेटिक्स में जाना पड़ेगा। हम अभी सिर्फ न्यूमेरिकल पे बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ ना कुछ आपको क्लू जरूर मिला किस तरह के वाहक वाले गुण जनरली आपको फीमेल्स में ही दिखते हैं, चाहे वो अपने अंदर देखिए मनुष्यों के अंदर या फिर आप मॉस्किटोज के अंदर देखिए, आपको दोनों केस में ऐसा दिख रहा है, आपको दोनों केस में ऐसा दिख रहा है। ठीक है, और आगे बढ़िए, इधर आइए। अब क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। अंत में पहुंचना वही था, लेकिन उस वहां तक पहुंचने के लिए इतनी सारी भूमिका थी जो बात करनी जरूरी थी। ठीक है, चलिए अब हम न्यूमेरिकल पर आते हैं। और यहां तो आप ये भी बता सकते हैं कि पुत्र होगा तो कैसा होगा, पुत्री होगी तो कैसी होगी। चलिए पहला न्यूमेरिकल आते हैं। तो मैंने कहा एक तरफ पिता, दूसरी तरफ मैंने कहा माता, और तीसरी तरफ मैंने कहा पुत्र कैसा होगा, पुत्र कैसा होगा, पुत्री कैसी होगी और पुत्री कैसी होगी, यानी सन कैसे होंगे और डॉटर्स कैसे होंगे। ये सारे रिजल्ट्स आप यहां देख सकते हैं। पहला केस मैंने लिखा, नॉर्मल पिता है तो मैंने सीधा लिख दिया एन लिख देता हूँ, चलेगा। नॉर्मल पिता है तो मैंने लिखा एन, सामान्य पिता है। और माता भी नॉर्मल है, सामान्य मैंने लिखा एन। अगर पिता सामान्य है और माता सामान्य तो बच्चे कैसे होंगे? किसी को रटने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि ये तो हमने खुद अपने अंदर ही देखा है। माता पिता में से किसी को सिकल सेल एनीमिया कलर ब्लाइंडनेस नहीं है, हम सारे भाई बहन में किसी को sickle cell anaemia colour blindness नहीं है। यानी सीधी बात, सब के सब पुत्र और कोई भी पुत्री होंगे, सब नॉर्मल होंगे, सब नॉर्मल होंगे। आप चाहो तो देख सकते हो, पिता एक्स वाई है, माता एक्स एक्स है, कॉम्बिनेशन क्या मिलेंगे? X X X X X Y X Y, सब सामान्य। केस तो सेकंड से बनता है। क्या केस सेकंड से बनता है? इधर आओ। मान लो पिता जो है वो नॉर्मल है और माँ जो है वो वाहक है। वाहक का मतलब कैरियर है। इनके पुत्र और इनकी पुत्रियाँ कैसी होंगी? धीरे से एकदम ध्यान दो। पिता नॉर्मल है तो जीन कौन सा लिखें? आप सब जानते हैं सर, पिता नॉर्मल है तो जीन एक्स वाई ले लो, समझ में आ गया। माता वाहक है तो जीन कौन सा ले लें? एक्स सी एक्स ले लें। माता वाहक का मतलब हम कौन सा जीन ले लें? एक्स सी एक्स ले। अब आप मुझे बताइए यहाँ कॉम्बिनेशन क्या मिलने वाला है? एक्स सी एक्स। यहाँ कॉम्बिनेशन क्या मिलने वाला है? देखिए एक्स एक्स, अभी पीछा आपका कॉम्बिनेशन छोड़ नहीं रहा है, जो आपने रुधिर वर्ग से उठाया यहाँ भी आपका पीछे रहेगा, ठीक है। यहाँ देखिए पहले एक्स ही लिखिए फिर वाई लिखिए, फिर यहाँ देखिए क्या कॉम्बिनेशन है, एक्स और वाई है। एक बात बताइए एक्स सी एक्स क्या है? एस सी एक्स जो है वो पुत्री है, एक्स सी एक्स, या देखिए एक्स सी एक्स क्या है? माता का जो लड़की होगी क्या होगी? पुत्री होगी। तो एक्स सी एक्स मतलब पुत्री है और वाहक है, तो आपको पुत्री कैसा मिला? कैरियर यानी वाहक मिली। तो कैरियर को मैं सी से यूज कर रहा हूं, ठीक है। और पुत्री क्या मिल रही है? एक्स एक्स। एक्स एक्स का मतलब अगर पुत्री हुई तो वो नॉर्मल है, यानी कहने का मतलब है, ठीक है, पुत्री अगर ऐसे माँ बाप की होती है जहाँ पिता नॉर्मल और माता वाहक है, तो वहाँ पर पुत्रियाँ या तो वाहक होंगी या तो नॉर्मल होंगी। रिजल्ट में देखिए आपको दिख रहा होगा, जैसे ब्लड ग्रुप में यहाँ पे रिजल्ट में देखा था, वैसे यहाँ पे देखो न्यूमेरिकल में एक्सी, ये सारे पुत्री और पुत्र हैं। एक्सी एक्स है तो एक्सी एक्स किस तरह का गुण होता है? वाहक का। एक्स एक्स है तो क्या है? सामान्य का। तो यहाँ देखो पुत्री या तो वाहक है, कैरियर है या तो सामान्य है। पुत्र कैसा है? पुत्र या तो एक्सी वाई है, एक्स वाई है। तो एक्सी वाई का मतलब पुत्र कैसा हो जाएगा? बीमार हो जाएगा, तो या तो डिजीज होगा। और एक्स वाई कैसा है? ये देखो एक्स वाई, करना कुछ नहीं है, इसी कॉम्बिनेशन को देख लो, ठीक है। यहाँ पे क्या है? पुत्र जो है वो सामान्य हो गया। देख लो भाई, शुरुआत है, अगर शुरुआत में फंस गए, एकदम बच्चों की तरह कट्टम कुट्टा कर करके बता रहा हूं, देख लो कॉम्बिनेशन अगर आ गया, ठीक है, और आपका पीछा छोड़ नहीं रहा है, हर जगह पे कॉम्बिनेशन, ये देखिए, तो आपको समझ में आ गया सर इसका मतलब अगर पिता को सिकल सेल एनीमिया नहीं है, माँ सिकल सेल एनीमिया की वाहक छुपा के रखी है, तो ऐसे केस में उसके बच्चों में जाकर जो एक्सप्रेस होगा कैसे होगा, लड़के में चांस है पचास परसेंट की बीमार हो और पचास परसेंट की सामान्य ही रहेगा, और अगर पुत्री होती है तो पुत्री या तो सामान्य होगी और या तो वाहक होगी, पचास पचास परसेंट यहाँ पे यहाँ पर गुंजाइश बनती है। ठीक है, ये ऑप्शन है। ठीक है, और सुनो, अब आते हैं तीसरे पर, तीसरे ऑप्शन में। तीसरा ऑप्शन सुनो, मैं एक एक न्यूमेरिकल को करूंगा, अगर आपको नहीं समझ में आए वीडियो को फिर से रिवाइंड कीजिए, फिर से सुनिए। ध्यान रखिएगा, सिविल सेवा के जो परीक्षार्थी होते हैं वो हिम्मत नहीं हारते हैं, यानी आपको भी सीखना होगा और यहां पर सीखना ही है, यहां पर ऑप्शंस नहीं है। सिविल सेवा में जाना है तो भागने की आदत छोड़ देनी है। जो भी विद्यार्थी इसे नहीं सीखेगा, ठीक है, अब मैं निगेटिव तो नहीं बोल सकता ना क्योंकि मेरे बच्चे हैं, ठीक है, तो मैं बस कह रहा हूं कि आप सीख कर ही मानिएगा और कमेंट में नीचे लिखिएगा कि सर मैंने सारे कॉम्बिनेशंस किए हैं और लिटरली बता रहा हूं, एक बार नहीं तो दो बार में आया, लेकिन आया सर। और जितने लोगों ने एक बार में किया और कितने विद्यार्थियों को तीसरी बार लगे तो तीसरी बार कीजिएगा। और एक बात और, नहीं आता है समझ में किसी दूसरे विद्यार्थी से फिर पूछिएगा, फिर पूछिएगा, ठीक है, लेकिन हिम्मत मत हारिएगा। मैं आपको पहले ही बता रहा हूं, अगर लिटरली आप सिविल सेवा में जाना चाहते हो तो हिम्मत हारने वाले लोगों को यहां जरूरत नहीं है। अगला केस देखिए, अगला केस क्या है, पिता नॉर्मल है, माता को बीमार कर दीजिए, यानी पिता नॉर्मल है मतलब एक्स वाई है, माता डिजीज है मतलब एक्स सी एक्स सी। हमने कुछ नहीं किया, खट से पहले वो कॉम्बिनेशन निकाल लिया, कौन कौन सा कौन कौन सा कॉम्बिनेशन हो रहा है जीनोटाइप का, ठीक है, ये जीन होता है। अब सुनो, यहां पे कॉम्बिनेशन क्या, हमेशा सी को पहले लिखिए, एक्स सी एक्स मिला। दूसरा कॉम्बिनेशन क्या मिला, ये देखिए एक्स सी एक्स मिला। तीसरा कॉम्बिनेशन क्या मिल रहा है, एक्स सी वाई मिल रहा है। चौथा कॉम्बिनेशन क्या मिल रहा है, एक्स सी वाई मिल रहा है। ये देख लीजिए, अब आप खुद मिला लीजिए आंसर। एक्स एक्स पुत्री होती है और एक्स सी एक्स है, एक्स सी एक्स है, तो एक्स सी एक्स पुत्री जो होगी वो वाहक है। ऐसे केस में पुत्रियां हंड्रेड परसेंट वाहक होंगी, सी सी हो गई। अगर पुत्र पे जाइए, X C Y X C Y, X C Y X C Y कैसा होगा, पुत्र, पुत्र हमेशा यहां पर X C Y X C Y के केस में डिजीज और यानी हंड्रेड परसेंट। अगर ऐसे दंपत्ति हो, इनकी शादी हो जाए कि पिता नॉर्मल और मां को बीमारी है, तो यहां पर पुत्र हंड्रेड, अगर उनके पांच बच्चे भी हों तो सारे के सच्चे सारे बच्चे अगर पुत्र हैं तो पांचों बीमार होंगे, क्योंकि पुत्र हंड्रेड परसेंट देखिए जो कॉम्बिनेशन है बीमार का आ रहा है, और पुत्रियों में हंड्रेड परसेंट वाहक होंगे सब, सबके अंदर जीन छुपा होगा, बीमार नहीं होगा, लेकिन अगले पीढ़ी में उनके बच्चों में जा सकता है। ठीक है, ये केस हो गया। तीन, अब आइए, तो पिता के साथ हमने नॉर्मल करके सारे केस देख लिए। अब इसको ऐसा करते हैं, पिता को डिजीज कर देते हैं, मां को नॉर्मल कर देते हैं। तो पिता को डिजीज कर देंगे तो जीन क्या होगा, खट से बताइए, पिता डिजीज का मतलब एक्स सी वाई, ठीक है, हमने ले लिया एक्स सी वाई।
मां नॉर्मल का मतलब क्या ले लूं? एक्स एक्स ले लूं। अब बताओ रिजल्ट क्या आएगा? इधर देखो, रिजल्ट में आपको मिल रहा है दोस्त एक्स सी एक्स। रिजल्ट में क्या मिल रहा है ये देखो एक्स सी एक्स। रिजल्ट में देखो क्या मिल रहा है एक्स वाई। रिजल्ट में देखो क्या मिल रहा है एक्स वाई। कॉम्बिनेशन खट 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 आप कर लीजिए। X C X X C X क्या होता है? ये देखिए वाहक है, पुत्री वाहक है, तो पुत्री आपको 100% वाहक मिल रही है इस केस में। और पुत्र कैसा मिल रहा है ये देखो एक्स वाई एक्स वाई, पुत्र कैसा मिल रहा है? नॉर्मल मिल रहा है 100%। देखा मजा आ रहा है ना? सारे न्यूमेरिकल मैं करूंगा क्योंकि मैं आप पे भरोसा नहीं करता हूं। हो सकता है कुछ विद्यार्थियों को ना समझ, फिर मैं कह रहा हूं रट के मत जाइएगा। एक डिजीज कर दिया, मां को कैरियर कर दिया, तो अगर पिता डिजीज हो गया तो पिता डिजीज का मतलब क्या हो गया? इधर देखो एक्स सी वाई हो गया। मां वाहक हो गई तो क्या ले लें? एक्स सी एक्स ले लेते हैं। कॉम्बिनेशन देखते हैं ना, एक्स सी एक्स सी एक आया, एक्स सी एक्स दूसरा आया, एक्स सी वाई तीसरा आया, एक्स वाई चौथा आया, एक ये एक ये एक ये एक ये। एक्स सी एक्स क्या होता है? एक्स सी एक्स जो होता है वो बीमार होता है। एक्स सी एक्स क्या होता है? एक्स देखो एक्स सी एक्स सी क्या होता है? एक्स सी एक्स सी बीमार होता है। एक्स सी एक्स क्या होता है? इधर देखते जाए, एक्स सी एक्स क्या होता है? वाहक होता है। यानी कहने का मतलब है पुत्री या तो बीमार होगी या तो वाहक होगी, अगर ऐसे दंपत्ति की शादी होती है तो। पुत्र क्या है? एक्स सी वाई, एक्स सी वाई में बीमार और एक्स वाई में सामान्य, तो पुत्र यहां पर या तो डिजीज होगा और या तो नॉर्मल होगा। Okay, last combination, last combination इधर आइए। लास्ट कॉम्बिनेशन क्या है? लास्ट कॉम्बिनेशन है पिता बीमार है, है ना, इधर देखिए लास्ट कॉम्बिनेशन है पिता को भी सिकल सेल एनीमिया है, मां को भी सिकल सेल एनीमिया है, दोनों जो दंपति, इन दंपति की शादी में शादी जो है दोनों बीमार वाले हैं। अब क्या होगा? अगर, अगर पिता डिजीज है तो क्या यूज करें? खट से देखिए एक्स सी वाई यूज करेंगे। मां बीमार है तो क्या यूज करेंगे? एक्स सी एक्स सी। ये बताइए कॉम्बिनेशन क्या निकालेंगे? ये देखिए कॉम्बिनेशन, देखिए मैं बोर्ड पे क्या कर रहा हूं, एक्स सी एक्स सी। क्या होगा कॉम्बिनेशन? एक्स सी एक्स सी। क्या होगा कॉम्बिनेशन? एक्स सी वाई। क्या होगा कॉम्बिनेशन? एक्स सी वाई। अब मुझे बताओ एक्स सी एक्स सी क्या होता है? Disease, disease, daughter. X C X C Y क्या होता है? ये देखो X C X C, X C X C क्या मिला? डिजीज, डिजीज। और X C Y X C Y क्या मिला? डिजीज, डिजीज। यानी पुत्र बीमार, पुत्रिया बीमार। कहने का मतलब है ऐसे लोग शादी ना करें तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर दोनों दंपत्ति सेम बीमारी के हो गए तो आपके पांच बच्चे हों, दस बच्चे हों, पचास बच्चे हों, आप दंपत्ति के सारे बच्चे चाहे पुत्र हों या पुत्री, सबके सब बीमार होंगे। सारे कॉम्बिनेशन बोर्ड्स में हैं। बच्चों की तरह एक एक कॉम्बिनेशन को मैंने आपकी स्क्रीन पे किया है। बिल्कुल आपसे नहीं बोला है कि आप बैठ के कीजिए। अब आपका काम शुरू होता है। कॉपी उठाइए, पेन उठाइए, फ्री टाइम में बैठ कर बढ़िया से सारे न्यूमेरिकल्स कीजिए और अंत में कमेंट बॉक्स में बताइए कि लिटरली अब आपको इस तरह के न्यूमेरिकल्स में किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं होगी। आप जितने भी एग्जाम्स के पेपर उठाइए, सॉल्व करके देखिए, हंड्रेड परसेंट रुधिर का और लिंग संहलन गुण का न्यूमेरिकल आई चैलेंज गलत नहीं होना चाहिए। ओके, और इसको नहीं समझ में आ रहा है दो बार लगाइए, तीन बार लगाइए, और अंत में कमेंट बॉक्स में मुझे हर किसी का आंसर चाहिए, yes sir I understood, thank you so much sir. ठीक है, वो कॉन्फिडेंस आप सबके कमेंट बॉक्स में मुझे दिखना चाहिए, झूठा कॉन्फिडेंस नहीं, क्योंकि आप खुद को झूठ नहीं बोलिएगा, ठीक है, और खुद से तो कभी झूठ मत बोला कीजिए क्योंकि जिंदगी आपकी है। ठीक है, तो ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। इस लेक्चर में हम लोगों ने यहाँ बात की। एक चीज़ और मैं आपको सबको बताऊंगा कि आप सब अगर सिविल सेवा के लिए जा रहे हैं तो दो किताबें हैं जो आपको पढ़नी है, ठीक है, और पढ़नी ही है, वहां पे कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। जो आपको मैं दिखा रहा हूं ये है साइंस की, ठीक है, ये है साइंस की जो पढ़नी पढ़नी है, और एक और है, ये दोनों आपको मिल जाएगी, है ना, मैकग्रा हिल से ही पब्लिश होती है, ठीक है। एक और है ये इन्वायरमेंट की, ये भी आपको पढ़नी पढ़नी है। और इन विषय से और जोड़ लीजिए दो विषय, तो आपके यहां तक कि IAS तक के पेपर में सौ में से तीस क्वेश्चन यहीं से आते हैं, तो सौ में से तीस क्वेश्चन आपको यहीं से आते हैं, ठीक है। तो जितना मैंने आपको करा दिया आप उसको फॉलो कीजिए, इसके अतिरिक्त आपको कुछ और जरूरत नहीं पड़ेगी। और आगे जो लेक्चर हैं इस पूरे सेशन में, ओके, जो मैं TARGET with Alok के साथ पूरी क्लासेस आपको देने वाला हूं, ठीक है, आप मेरे साथ जुड़े रहें, ओके। और धीरे धीरे मैं आपको आश्वस्त दिला दूं, दिलाता जाऊंगा कि इसके अतिरिक्त आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। मुझे सुनिए इस प्लेटफॉर्म पर, मेरी बुक्स पढ़िए और मेरे साथ जुड़े रहिए। आपके सारे क्वेश्चन पेपर्स मैं आपके सामने यहीं लगवाऊंगा, विथ पेज नंबर बोलूंगा, आप सब उस बुक के पेज नंबर को खोलिएगा, सबके पास सेम बुक होगी, सेम पेज खोलिएगा, और जब मैं कहूंगा पेज नंबर ये क्वेश्चन नंबर बयालीस, सब लोग खट से देखेंगे और कहेंगे हाँ सर इसका आंसर अब लगा सकते हैं, पहला ये है दूसरा ये। तो कहने का मतलब एक कॉन्फिडेंस जो है वो क्लास के साथ आता रहेगा। And don't miss my single class, ये मैं आप सबसे प्रॉमिस लेना चाहता हूं, आप एक भी क्लास मिस नहीं करेंगे। तो मैं भी आपको कॉन्फिडेंस देता हूं, एटी परसेंट क्वेश्चंस प्लस इन विषयों से जुड़े हुए तीस क्वेश्चन मैंने बोला है इन सब्जेक्ट से आते हैं, आप कभी भी देख लीजिएगा, ठीक है। अगली वीडियो से मैं आपको बता भी दूंगा कहां कहां पे कितने कितने क्वेश्चंस कैसे कैसे आते हैं, ठीक है, और क्लियर हो जाएगा। एक ये विषय है जहां पर आप सेवेंटी टू एटी परसेंट क्वेश्चन आसानी से कर लेंगे। सो थैंक यू एवरीबॉडी, अगले वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखें, जय हिंद, बाय बाय।